Hello friends, welcome to Amit IAS academy. और यहाँ पर हम सभी लोग इसमें आ जाएंगे और सभी लोग यहाँ पढ़ेंगे। जल्दी से जल्दी इसमें आ जाइए, जिससे आज जो क्लास होने वाली है वो मैराथन है। अब प्रॉपर बात ये हो रही marathon, good evening, good evening Muskan. और बात सिर्फ मैराथन की नहीं है, बात ये है कि जो इस बार एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए कितना बेस्ट होने वाला है, कितना अच्छा होने वाला है और क्या-क्या एग्जाम में आ सकता है, उसी के रिगार्डिंग हम इसमें बात करेंगे आपसे, ठीक है। तो कोशिश ये करनी है हमें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश करें कि इन सारे चैप्टर को पढ़ लें। मैंने वो चैप्टर ढूंढे, वो चीज़ें निकाली हैं। आज मैं सोच रहा था मॉडर्न हिस्ट्री पूरा करेंगे। हेलो रचना सिंह, हेलो। और ये अब मुझे ऐसा मिला कि मैं देख रहा था और मैं करता गया, करते करते मुझे मिला कि ये एग्ज़ाम जो 2022 का है उसमें से कुछ ART AND CULTURE पिछली बार ज़्यादा पूछा गया है, मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा पूछा गया है और एंशिएंट हिस्ट्री से भी ज़्यादा पूछा गया, मतलब ART AND CULTURE का ज़्यादा पोर्शन था। तो मुझे लगा कि ART AND CULTURE भी या प्लस मॉडर्न हिस्ट्री दोनों भी। तो इसमें ये मत सोचना कि सर मॉडर्न हिस्ट्री नहीं पढ़ा, मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ाऊंगा, ART AND CULTURE भी पढ़ाऊंगा, और अगर इसमें से कुछ अगर एंशिएंट हिस्ट्री का है, कुछ पार्ट और है, वो मैंने कुछ शेयर भी कर दिया है आप लोगों को, तो और भी मैं शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम का नीचे लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम के लिंक में भी आप क्लिक करके टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में वहां से ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको हम और भी चीजें शेयर करने वाले हैं, जिसमें से आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक जो सबके लिए भला हो सके, सबके लिए अच्छा हो सके, वो चीज हम यहाँ देखेंगे, ठीक है। तो आज सबसे पहले हम एक एक चीजों को ध्यान से देंगे। और जो चीज नहीं आए समझ में, जो चीज कभी भी अगर ऐसा लगता है तो उस चीज को पूछ जरूर लेना, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यहां से, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, क्या स्टार्ट करेंगे हम इसमें, हम पढ़ेंगे इसके बारे में कि यहां पर हमें क्या-क्या जरूरी है, क्या-क्या चीजें हमें ज्यादा नीड है, उस चीज को हम यहां से लेंगे। रायगढ़ फोर्ट, रायगढ़ जो फोर्ट है ये क्या हुआ है, रायगढ़ फोर्ट जो ये चर्चा में रहा है, रायगढ़ फोर्ट, रायगढ़ फोर्ट चर्चा में था और ये, अ, क-, उसका है, ART AND CULTURE का पार्ट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारा पढ़ना इसमें बहुत ज्यादा, क्योंकि जो चीजें चर्चा में होती वहां से क्वेश्चन UPSC रखेगा ही रखेगा ये चीजें। तो मैंने वहां से निकाला क्या-क्या, मतलब किसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है आने की, जिसकी मोस्ट प्रोबेबली ये है कि वो आएगा ही आएगा, तो उसको देखेंगे। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए यहां से हम इसमें पढ़ेंगे monuments, places, statue and temples.
which was in news. So उनको हम यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं। तो आप एकदम बेहतर तरीके से यहाँ देखेंगे कि सबसे पहले हम चलते हैं रायगढ़ के किले पर, रायगढ़ फोर्ट पर चलेंगे, रायगढ़ किले पर चलेंगे और यह क्यों चर्चा में था, अब क्यों ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम के रिगार्डिंग उसको देखेंगे। इसका सबसे पहले हम जब भी कोई चीज पढ़ते हैं उसमें राजा का किसी न किसी ने तो इसको रायगढ़ फोर्ट को बनवाया होगा, किसी न किसी के साथ बना होगा या खुद बनवाया होगा या किसने बनवाया है, अब कौन से वंश ने बनवाया है, डायनेस्टी कौन-कौन सी थी और क्या-क्या इससे संबंधित चीजें हैं, उन सभी के बारे में हम लिखेंगे और देखते जाएँगे। I am fine, I am fine and you, all of you, आप सब कैसे हैं? चलिए, ये फोर्ट है जो, ये हमारा रायरी, इसको शुरुआत में रायगढ़ को क्या नाम से जाना जाता था? रायरी नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? रायरी नाम से जाना जाता था। और इसको कह सकते मराठा क्लान, मराठा क्लान सिरके। आप मराठा में जानते हैं कि उसमें सिरके उरके बहुत सारे ऐसे वहां नाम भी चलते हैं। तो उसमें क्या है, सिरके ने 12वीं शताब्दी ने यानी ट्वेल्थ सेंचुरी में इसने इसको बनवाया था, जिसका नाम पहले रायरी था। रायरी से बाद में रायगढ़ बना। और ये फोर्ट कह सकते हैं कितने हैंड्स नंबर ऑफ टाइम्स इसमें जो आपके डायनेस्टी है वो कौन सी है, ब्राह्मण्स टू द निजाम से एंड देन द आदिल शाह। इसमें तीन डायनेस्टी ने अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग काम किया। ये क्वेश्चन इसलिए आ सकता है, एक तो न्यूज में था, दूसरी चीज ये था कि इसकी डायनेस्टी जो थी, डायनेस्टीज थी, जो वंशज थे, तीन चार वंशों ने इसमें काम किया। पहला तो मराठा सिरके ने किया, ब्राह्मण वंश ने इसमें किया, निजाम शाही ने किया और इसके बाद आदिल शाही ने किया। इसका मतलब इसमें तीन चार वंश ने इसमें से काम किया। Love from Patna, new to you, okay, keep going, okay okay, thank you. तो यहां से आपको क्या दिखाई देगा कि यहां पर क्या है, तीन डायनेस्टी ने इसमें काम किया, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 1656 में छत्रपति साहू जी ने इस पर कब्जा कर लिया, ठीक है, कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद इसमें कह सकते हैं कि एक आदिल शाह के अंतर्गत एक बार फिर से जब इसके कब्जा होने के बाद देन इसके बाद क्या हुआ, आदिल शाह जो शाही, शाही सल्तनत था उसके भी अधीन, आदिल शाह के अधीन भी ये आया था बीच में। तो इस तरीके से कह सकते हैं शिवाजी भी बीच में कब्जा किया। और इसके बाद कह सकते हैं कि यहां पर जो जाली, जावली जो था, Javali who are under the sovereignty, जो कि इसके अंतर्गत था, इससे कैप्चर किया था। अब बात यह है कि ये सेम है, निजाम शाही हो गया, आदिल शाह।
आदिल शाह के अंदर जो अधीनता में अधीनता स्वीकार किया था उसका नाम था जावली। जावली से इसने कौन कब्जा कर लिया? शिवाजी ने। छत्रपति साहू जी या शिवाजी ने इससे क्या किया? छत्रपति शिवाजी ने इससे कैप्चर किया, इससे छीन लिया और खुद उस पे किला पे अधिकार कर लिया। एक ये पॉइंट। इसके बाद उन्नीस सौ बासठ में देखिए शिवाजी ने फिर इसका फोर्ट का नाम बदलकर रायगढ़ कर दिया। ये दोनों में इंपॉर्टेंट है, पीसीएस में भी इंपॉर्टेंट है, आईएएस में भी इंपॉर्टेंट है। तो इसका रायगढ़ बना, रायगढ़ पूछा जाए नाम कब बना, तो सोलह सौ बासठ में इसका नाम रायगढ़ पड़ गया। इसके बाद देखेंगे आप इसमें बहुत सारे स्ट्रक्चर भी इसमें बनाए गए, ऐड किया गया सोलह सौ चौसठ। इसके बाद इसमें शिवाजी गवर्नमेंट इसके साथ पूरी तरीके से इमर्ज हो गई। इसके बाद देखेंगे कि शिवाजी के हेल्प से कह सकते, नॉट ओनली शिवाजी के हेल्प से कह सकते हैं, इसके बाद Adil Shahi dynasty but also open routes Konkan, जो कोंकण आप देखेंगे यहां पर यही चीज सम-, यही चीज अच्छा है जानने का, यहां पर कौन-कौन से कोंकण शासक भी थे, कोंकण का, कोंकण के लिए रूट जाता था, रास्ता जाता था, वहां से संबंधित था, बीच में टैक्सेस लेते थे, इसलिए ये इंपॉर्टेंट था। इसके बाद इसके महत्वपूर्ण चीजें क्या हैं, क्या-क्या इसमें महत्व है, उस सिग्निफिकेंस भी देख लेते हैं। इसमें अगर सिग्निफिकेंस की बात करते हैं हम, तो ये भी आपको यहां से नज-, नजर आ जाएगा। फोर्ट को यूरोपियन जब शुरू में आए, ध्यान समझना, the fort was known to earlier Europeans as the Gibraltar of the East. East का Gibraltar, the fort was known to earlier European, किसके लिए? Gibraltar of the East. East का जिब्राल्टर के नाम से ऐसे यूरोपियन के लिए जाना जाता है, जैसे कि यूरोप में ऐसा। इसके बाद इसमें यह बताया गया है कि साथ ही साथ इसमें देखा जाएगा कि इसमें कितने लगभग फोर्ट में 300 स्टोन्स, हाउसेस एंड गैरिसन जो है 2000 के आसपास मैन जो इसमें फोर्ट में थे। फोर्ट हेड इतना इतना इसमें था चीजें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट। इसके साथ हम देखेंगे छत्रपति शिवाजी के बारे में थोड़ा सा, इन्होंने इसके बारे में थोड़ा सा नाम इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्या है, क्योंकि शिवाजी का नाम लिया गया है, जाहिर सी बात है कुछ तो इंपॉर्टेंस रहा होगा तभी शिवाजी। और शिवाजी का इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी आप जब देखेंगे बाजीराव मूवी भी देखी होगी, बहुत सारी चीजें हैं, यहां से आपका मराठा वाले का सीन भी क्लियर हो जाएगा, कुछ पॉइंट यहां से रखा जा सकता है। ART AND CULTURE का है पॉइंट, लेकिन ART AND CULTURE के सहारे UPSC इसके बैकग्राउंड में जाके पूछ सकती है, कहां से, हिस्ट्री से। तो इसलिए मैं इस पॉइंट को यहां पर रख सकते हैं, समझ सकते हैं। छत्रपति शिवाजी की अगर बात करें तो सोलह सौ उनतालीस में, 1639 में इनका जन्म हुआ। शिवाजी भोसले, एज अ शिवाजी भोसले मराठा जनरल बने और इन्होंने यहां पर आप देखेंगे बीजापुर सुल्तान के अंतर्गत इसमें सारा आप ले-, Maratha general who held the Jagirs of Pune and the soap under the Bajirao Sultan and Jijabai. इसमें इसके साथ साथ इसमें मेन ये है कि इन्होंने जब अपनी, अ, जो मिलिट्री है, जील था, वो फर्स्ट टाइम इन्होंने जो डिस्प्लेस्ड किया वो 1645 में, जब ये टीनेजर में थे, जब ये जवान थे, एक नए लड़के थे, उन अठारह, सत्रह अठारह साल के रहे होंगे उस टाइम पर, और इन्होंने पूरे जो टॉर्ना फोर्ट है इस पर इनका कंट्रोल आ चुका था, जो कि पहले बीजापुर के, बीजापुर के अंडर में था ये। इसके बाद तुम देखोगे कि इसके बाद कोंडाना फोर्ट को भी इसने, इन्होंने कब्जा कर लिया। देन इसके बाद आप देखेंगे जो आदिल शाह के अंडर में था फोर्ट, उसका कोंडाना फोर्ट, और जितना ये दोनों के दोनों एक तरीके से देखा जाए तो बीजापुर के अंडर में जो था ये फोर्ट और ये, और दोनों फोर्ट अगर देखा जाए, बीजापुर का फोर्ट देखें और ये, ये तो कोंडाना फोर्ट देखें, दोनों के दोनों आदिल शाह के संपर्क, दोनों आदिल शाह के कंट्रोल में थे, और दोनों को इसने क्या किया, इसने कंट्रोल में ले आया, ये अपने कंट्रोल में ले लिया, उसको छोड़ दिया। देन इसके बाद हम देखेंगे कि इस छत्रपति जो टाइटल दिया गया, he took the title of Chhatrapati, Chhatrapati का शिवाजी ने छत्रपति का टाइटल प्राप्त किया। फिर है साका कार्ता का किया, क्षत्रिय कुलवंतास का किया, हिंदावा का किया और धर्मोद्धार का किया। इतने टाइटल इनको मिले थे, टाइटल जरूर याद रखना, टाइटल भी पूछा जा सकता है। इतने टाइटल इन्होंने शिवाजी ने प्राप्त किया था, छत्रपति, साकाकार्ता, क्षत्रिय, क्षत्रिय कुलावंतास और हिंदा, हिंदवा, हिंदावा एंड धर्मोद्धार का। इतने इन्हें टाइटल दिए गए थे, इतने टाइटल इन्होंने प्राप्त किए। देन इसमें इंपॉर्टेंट बैटल जो हुए वो भी देख लेते हैं थोड़ा सा, फिर आगे देखते हैं, इसमें और भी चीजें देखते जाएँगे। इंपॉर्टेंट बैटल्स देख लेते हैं और आपका ट्रीटी भी देख लेंगे यहां की, ठीक है। चलिए, और ये है आपका, इसके बारे में भी आपको यहां से सारी चीजें आपको नजर आ जाएंगी। तो यहां पर इंपॉर्टेंट बैटल जो हुई associated with him, battle of Pratapgarh 1669, battle of Pawankhind 1660, battle of Purandar 1665, battle of Sinhagad 1670, battle of Kalyan 1682 तिरासी और बैटल ऑफ संग, संगा, संगमरन तो ये है 1619। इनको क्या आता है कि इनको सीरीज में लगाना, ये ऑर्डर में लगाना पूछ लेता है कौन किसके बाद हुआ, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछा जा सकता है एग्जाम, या मैचिंग के लिए आ सकता है, तो आपको ये चीज भी याद रखनी है। देन हमें we have to know about treaty of Purandar. Treaty of Purandar की देखें तो इन जून 1665 में देखें ट्रीटी ऑफ पुरंदर जो साइन हुआ वो शिवाजी और राजा जयसिंह के बीच हुआ था।
राजा जयसिंह के बीच हुआ, जो कि रिप्रेजेंटिंग किसने किया था, रिप्रेजेंट किसने किया था, औरंगजेब के टाइम पर, औरंगजेब ने किया था। और ये जो ट्रीटी हुई, ये कह सकते हैं कि मुगल, आप देखो औरंगजेब जाहिर सी बात है मुगल के उसमें था, और इसके बाद it was agree with that the Shivaji would meet Aurangzeb at the Agra, और आगरा से मिले और एग्री हो गए। और एग्री होने के बाद इन्होंने, शिवाजी ने एग्री होने के बाद अपने बेटा संभाजी को भेजा वहां पर कि जाइए इस ट्रीटी की तैयारी कीजिए, संधि की तैयारी कीजिए, हम करने वाले हैं, ठीक है। तो ये औरंगजेब के उसमें किया गया था। और दूसरा, अब चलते हैं हम यहां से इनके बारे में देख लेते हैं, इनके बारे में देखेंगे थोड़ा सा। Reclining Lord Vishnu, reclining Lord Vishnu, ये लॉर्ड विष्णु ही पड़े हैं, ध्यान से समझना, ये लॉर्ड विष्णु का चित्र है, पिक्चर है। यहां पर देखेंगे 1000 year old sandstone sculpture of reclining Lord Vishnu, ये स्टोर्ड किए गए हैं national Indian National Trust of Art and Culture Heritage के द्वारा। इसने इसको फाइंड किया है, देखा है, और फाउंड करने के बाद ये चर्चा में आ गया है बहुत दिनों के बाद ऐसा। और ये कहां पर, ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में देखा गया। ये स्टैचू कहां है? बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में। इसको खोजा किसने है? खोजा है आपका Indian National Trust for Art and Culture Heritage, इसने इसको खोजा और ये अभी हाल ही में चर्चा में भी था, तो यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इसके बारे में देखा जा सकता है, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी बात इसकी कि ये इतना चर्चा में रहा। अब चलते हैं थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। और ये आप इसमें अब देखेंगे क्या चीज देखेंगे, वही लॉर्ड शिवा, लॉर्ड विष्णु के बारे में कि ये फर्स्ट कन्वर्सेशन जो हुआ रिस्टोरेंस का किसके अंतर्गत, इंटैक अंडरटेकन इंटैक मध्य प्रदेश, इंटैक है, इंटैक के थ्रू इसमें रिसर्च किया गया और इसे पाया गया। देन आप देखेंगे पॉपुलर जो से, शेष सैया, शेष सैया जानते हैं, जब विष्णु भगवान सांप के जो शेष नाग है उसके ऊपर लेटे हुए नजर आते हैं, जब मूवी में देखते हैं या कहीं पर देखते हैं, सीरियल में देखते हैं, फोटो में, पिक्चर में देखते हैं, वही है और उससे बिलोंग करता है। शेष सैया में पड़े हुए यहां पर भगवान विष्णु दिखाई देते हैं, जो आपका बांधवगढ़ एमपी में पड़ता है, वहां पर, वहां पर उन्होंने देखा और बिलोंग्स टू Kalachuri period, Kalachuri period eighteen century कह सकते हैं। जब कभी-कभी क्या होता है ना कि लोगों को ये पता नहीं चलता, कभी-कभी होता है कि हम मानते नहीं हैं किसी चीज को, लेकिन उसके एविडेंसेस बहुत सारे मिलते हैं, बहुत सारी जगह मिलती हैं और हम उनको इग्नोर कर देते हैं कि ऐसा पहले रहा होगा कि नहीं रहा होगा, किसी न किसी ने तो इसको बनवाया होगा, किसी न किसी का तो सपना रहा होगा। ये चीज़ भी यहाँ पर देखना है, किसी न किसी ने तो इसको देखा होगा, समझा होगा, तब यहाँ पर ये बना है उस टाइम पर। तो ये काफी पुराना है, ये कहीं ना कहीं हमें संदेश देता है कि उस टाइम पर लोग इसको देखते थे और ये चीजें करते थे, बनवाते थे और ये चीजें। इसके बाद जो दूसरा च-, चप, ये है जो इंपॉर्टेंट है, जिसमें पूछा जा सकता है, वो है आपका जगन्नाथ टेम्पल। जगन्नाथ को आपको मालूम है ना, उड़ीसा में जगन्नाथ टेम्पल उड़ीसा में है। मुस्कान ग्रिड। जगन्नाथ कहां पर है टेम्पल? जगन्नाथ टेम्पल जो है उड़ीसा में, सभी को पता है। जगन्नाथ के मंदिर में सभी को आना जाना रहता है, सबको चारों धाम में से एक है जो मान। और मैंने ये क्वेश्चन लिखा भी है एंशिएंट में, राइट। मैंने जो आपको एक पिक्चर भेजी है लिख के चैप्टर, उसमें बताया था चारों धाम के बारे में पूछा जा सकता है क्वेश्चन। सेम चीज ये जगन्नाथ में भी क्वेश्चन आ सकता है। उड़ीसा स्टेट में ये अप्रूवल, अमेंडमेंट्स का अप्रूवल मिला है श्री जगन्नाथ टेम्पल का। कब मिला था ये? 1900 एक्ट, किस एक्ट के? श्री जगन्नाथ टेम्पल एक्ट 1954। इसको क्या है कि इसमें क्या है अभी चर्चा में इसलिए कि अप्रूव्ड हो चुका है, इसका अमेंडमेंट्स करना है इसमें कुछ इस एक्ट में, इस वजह से चर्चा में था। उड़ीसा गवर्नमेंट ने कहा कि इसमें एक ऐसा हिस्टोरिक स्टेप ले रहा है, ले चुका है, जो कि कह सकते हैं land owned by the Jagannath temple के द्वारा, जो खुद उसमें कह सकते हैं पार्टेनिंग इश्यूज जो पार्टेनिंग है लैंड ओन्ड कह सकते हैं किसके उसमें है, कौन सा है। उड़ीसा गवर्नमेंट इसे अपने उसमें ले चुकी है इस स्टेप को कि ये हम देखेंगे और ये हमारे उसमें आ जाना चाहिए और इसको हम रिकंस्ट्रक्शन कराएंगे या और अच्छा करवाएंगे, इस मामले को लेकर इसमें आ रहा है। इसी वजह से इसमें कहा गया कि थोड़ा सा अमेंडमेंट कराना जरूरी है कि इस, इसकी जो सेल और लीज टेम्पल लैंड को है, इसको थोड़ा सा गवर्नमेंट ये चाहती है कि इसमें क्या किया जाए कि उसकी गवर्नमेंट के पास ऐसी पावर आ जाए कुछ कि जिससे वो इसकी जो बाकी की जमीन पड़ी है उसको यूज कर सके, लीज पर दे सके, रेंट पे दे सके, उससे और रेवेन्यू जनरेट हो सके वहां की गवर्नमेंट के लिए। इसलिए थोड़ा सा चर्चा में आ गया था। देन इसमें what is the Puri heritage corridor project. Puri इसलिए कि जगन्नाथपुरी के नाम से फेमस है भगवान, इसलिए जगन्नाथपुरी आप जानते हैं, तो वहां पुरी हेरिटेज, हेरिटेज में भी शामिल है। ये जगन्नाथपुरी का टेम्पल है जो आपको दिख रहा है यहाँ पर। तो इसके बारे में यहां से देखेंगे कि ये आप हेरिटेज में जब शामिल हुआ ये, तो ये कब हुआ था शामिल, आपको यहां से दिख जाएगा 2016 में। The project aims to transform holy town to Puri international place of heritage, heritage में इसमें रखा गया। इसमें आपको देखेंगे 22 डिफरेंट प्रोजेक्ट इसमें काम कर रहे थे, एग्जीक्यूट किया गया जिससे और अच्छा किया जा सके। देन आपको यहां पर ये देखो, ये आपको यहां पर ये देखने को मिलेगा, इसका आर्गो ये है augmentation of basic and development of heritage and architecture at Puri.
आवादा स्कीम, आवादा स्कीम के तहत इसके लिए क्या किया गया है, फंड एलोकेट किया गया है। और इस चीज को, इसके क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है। इसके बाद ये प्रोजेक्ट जो है रीडेवलप का जो आया पूरी, अ, ऑफर Puri lake and the Mausa river revival plan के तहत एक ये भी इसमें कहीं ना कहीं इस प्रोजेक्ट में ये भी इंक्लूड किया गया था कि पुरी के लेक का रीडेवलपमेंट किया जाए, मौसा रिवर, अ, रिवर का किया जाए रिवाइवल प्लान, इन पर भी काम किया जाना चाहिए, बिना इसके काम नहीं है। ये भी साथ में अगर उसके जगन्नाथपुरी के लिए डेवलपमेंट का आ रहा है तो इसके लिए भी डेवलपमेंट करना बहुत जरूरी है। अब थोड़ा सा हम जगन्नाथ के टेम्पल के बारे में और इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में जान लेते हैं। ये जगन्नाथ का मंदिर है, बहुत फेमस मंदिर है, लोग यहाँ से भी मन्नत मांगते हैं घर बैठे भी, और बहुत ज्यादा ये माना जाता है। तो इस इनके बारे में यहाँ पर जगन्नाथ टेम्पल के बारे में कुछ चीजें हम अच्छे से जानेंगे और समझेंगे, और इसका आर्किटेक्चर कैसे बनाया गया उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। आपको मालूम है कि इसमें कंस्ट्रक्शन में ये माना जाता है कि ये जो हमारे किंग थे अनंतवर्मन, अनंतवर्मन चोडगंगा देवा, इन्होंने ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी इन्हें बोला गया है, गंगा डायनेस्टी या गंगा डायनेस्टी, इन्होंने 12वीं शताब्दी में ट्वेल्थ सेंचुरी में इसको बनवाया था। इसके बाद इसके चार धामों का एक पार्ट है, temple is a part of, ये टेम्पल चार धाम में से एक है, जैसे मैंने बताया बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी, रामेश्वरम। तो पुरी में आता है जगन्नाथपुरी, इसलिए चारों धामों का यह पार्ट भी है। इसमें से कह सकते हैं हिंदू के इसमें कह सकते हैं, इसमें एक चीज है, Hindu is expected to make is one's life time, आपको यह भी ध्यान देना। इसके बाद अब आर्किटेक्चर में देख लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैष्णव, ये वैष्णव धर्म आप जानते हैं ना, उन्हीं को डेडिकेट करता है कहीं ना कहीं, डेडिकेटेड टू जगन्नाथ। वैष्णव टेम्पल है, वैष्णव टेम्पल जो कि श्री कृष्णा से रिलेट करता है और उड़ीसा में है। ये टेम्पल व्हाइट पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है, व्हाइट पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जगन्नाथपुरी टेम्पल को एक और नाम दिया जाता है यामनिका तीर्था, यामनिका तीर्था भी जाना जाता है और ये हिंदू लोग इस पे बिलीव करते हैं, इसको बहुत ज्यादा मानते हैं। जगन्नाथपुरी के इसमें देखें कि यमा पावर, कि इसमें भगवान यमा का यानी यमानिका जो बोला गया है, यमा का पावर है। The god of death has been nullified in Puri due to the presence of Lord Jagannath. यहां पर, यहां पर यह भी देखेंगे इसमें चार गेट हैं। ईस्टर्न में जो है उसको बोला गया है सिंह द्वार, which is the main gate.
दूसरे जो है यहाँ पर चारों द्वारों का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। मैंने यहाँ तक आपको चारों द्वारों के बारे में जानना है। पहला द्वार कौन सा है? पहला ये है हमारा पहला गेट, ईस्टर्न, ये मेन गेट है। दो इसमें और है, क्रॉसिंग लाइन एंड सदर्न में जो है उसका नाम है अश्व द्वारा, वेस्टर्न में है जो व्याघ्रा द्वारा, नदन में है हस्ती द्वारा। There is a curving of each from each gate. इसके बाद ओके, इसके बाद आपको देखेंगे नील चक्र भी दिखाई देगा। जो आप नील चक्र का मतलब क्या है? ब्लू व्हील जो देखने को मिलता है, जैसे भगवान विष्णु के उसमें थे। और इसमें कह सकते हैं इसमें जो अष्ट धातु का है, आठ अष्ट धातुओं से मिलकर, आठ मेटल से मिलकर बना हुआ है इसमें। तो वो जो व्हील है अष्ट धातु से मिलकर बना है, जो बहुत शुभ माना जाता है। और इसके बाद यहाँ जो एंट्रेंस गेट है, इसमें कह सकते हैं front of the entrance stand the Aruna Stambha या सन पिलर बना हुआ है, which was originally at the Sun Temple in Konark. इसके बाद पुरी फेमस है फॉर इट्स एनुअल रथ यात्रा के लिए फेमस है, यानी चैरियोट फेस्टिवल कह सकते हैं, रथ यात्रा होता है। और थ्री प्रिंसिपल डाइटीज इसमें कह सकते हैं, इसमें जैसे और ये सारे डेकोरेट किया जाता है और बहुत सारी चीजें इसमें होती हैं, रथ यात्रा निकाली जाती है, लोग इसे बहुत पसंद भी करते हैं, ठीक है। और इस चीज को यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा इस पे, अ, लोग, अ, पार्टिसिपेट करते हैं और लोगों को इसमें बिलीफ है कि ऐसा अच्छा होता है, इसमें रथ यात्रा में चले जाओ, मान्यता पूरी हो जाती है, बहुत सारे ऐसे। दूसरा आप चलते हैं यहाँ पर, हम इस मंदिर पर यहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा, ये भी चर्चा में रहा है। और आपको यहाँ पर रामनाथ कोविंद भी देख रहे हैं जो हमारे राष्ट्रपति हैं। कालीबरी टेम्पल, ये हिंदू टेम्पल है जो कि आपका बांग्लादेश में लोकेटेड है, ये जो आपको दिख रहा है ये काली माता का, काली माता का बांग्लादेश में बांग्लादेश मंदिर है। पहले बांग्लादेश इज द, uh, कह सकते हैं बांग्लादेश क्या पार्ट था, हमारे भारत का ही पार्ट था, अ, पश्चिम, पश्चिम बंगाल का ये ईस्टर्न बंगाल है, ईस्टर्न बंगाल अब बांग्लादेश बन गया है, बस यही कह सकते हैं, बाकी, बाकी यही पार्ट है। अब बा-, पश्चिम बंगाल हो या बांग्लादेश हो, यहाँ पर काली माता की ज़्यादा पहले पूजा होती थी, तंत्र मंत्र का बहुत ज़्यादा ये, अ, रीति रिवाज वहाँ चलता था। अलग हुआ तो कहीं ना कहीं तो काली माता का तो चलेगा ही चलेगा। तो इसमें बांग्लादेश में लोकेटेड है ये कालीबारी टेम्पल, यहाँ से पूछा जा सकता है, ये आईआर का भी क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। Relation between the India and the Bangladesh, UPSC can ask from here, तो यहाँ से पूछ सकते हैं। एंड आप कह सकते हैं रिसेंटली इसमें प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने इसे इनॉग्रेट किया और रामनाथ कोविंद ने इन्होंने ये किया कि जो पाकिस्तान फोर्स ने 1971 में इसे डिस्ट्रॉय कर दिया था, ये दोबारा से इसको रिकंस्ट्रक्शन कराकर इसका इनॉग्रेशन किया गया है, इसलिए चर्चा में था, इसलिए पूछा जा सकता है, क्योंकि एक तो पाकिस्तान ने इसे चा-, आ, आ, okay, class is going truly awesome, thank you. तो यहाँ पर हुआ क्या था कि जो पाकिस्तान की, पाकिस्तान की आर्मी जब सबने 1971 में जब लड़ाई हुई थी हम, अ, ये बांग्लादेश की और इसके बीच में, तो उस टाइम पर इसने डिस्ट्रॉय कर दिया था मंदिर को। तो इसका दोबारा से बनवाया गया, वहाँ राष्ट्रपति गए और उसका इनॉग्रेशन किया, ये चर्चा में था। इस वजह से इसका रा-, कह सकते हैं इसमें ओरिजिनली देखा जाए Ramana Kalibari was built during the medieval era में बनवाया था इन्होंने, रामना कालीबरी ने। और ये फॉर टॉल स्ट्रक्चर है, बहुत बड़ा मंदिर है, बहुत बड़ी मूर्ति है ये माता काली का। चलिए आगे देखते हैं इसमें से। अभी ये बात जो मैंने बताया वो खत्म नहीं हुई, थोड़ा सा इसमें चलेंगे, सारे मंदिर इनके बारे में चर्चा करें, मंदिर ही मंदिर है इसमें। अब चलते हैं सिख तख्त पे। अच्छा, सिख तख्त में एक सिख तख्त तो ठीक है, लेकिन आप एक कॉरिडोर जो बना था हमारा पाकिस्तान से और भारत का, वो कॉरिडोर भी याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, करतार कॉरिडोर। तो वहाँ पर अब यहाँ पर देखेंगे सिख तख्त क्या है। सिख तख्त देखेंगे तो इसमें देखें आप सिख तख्त का दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट 1971, ये एक ऐसा बिल है जो पास हुआ है अभी हाल ही में, अ, जो रिकॉग्नाइज किया जा गया है तख्त दमदमा साहिब, फिफ्थ तख्त सिख है ये माने जाते हैं, as a fifth Takht of the Sikh के माने जाते हैं। और ये तख्त का मतलब होता है थ्रोन, यानी सिंहासन, सिंहासन में बैठना, ये चीजें यहाँ पर देखी जा सकती हैं, समझ सकती हैं। यहाँ पर क्या हुआ कि इसकी जो ट्र-, जो अथॉरिटी है सिख के लिए, सिख, आ, जो टेम्पोरल अथॉरिटी है, यानी उसका जो शासन है उसके लिए माना जाता है, उसमें से सिख तख्त जो है, सिख तख्त का उसका बिल पास हुआ है, जिसमें से गुरुद्वारा एक्ट के तहत बनाया गया था और इसका बिल पास हो गया, इस वजह से चर्चा में हुआ है, हाल ही में हुआ है बिल पास। और इसमें देखेंगे इसमें 5 सिख तख्त थे। 5 सिख तख्त कौन कौन से ये हैं, एक तो है अमृतसर श्री अकल तख्त अमृतसर, दूसरा तख्त श्री दमदमा साहिब भारतिंद, और तख्त श्री हरमिंदर साहिब पटना, तख्त श्री हाजुर साहिब नांदेड़, तख्त श्री केशगढ़ साहिब आनंदपुर। ये इनके 5 तख्त हैं जो देख सकते हैं।
इसमें शामिल है पांच तख्त में। और ये आपका इसमें से देखा जाए तो out of them three are in Punjab, one in Maharashtra and one is one in Bihar. एक बिहार में है, महाराष्ट्र में है, पंजाब में है। तो ऐसे करके इनमें से आते हैं आपके फाइव में से तीन बाहर हैं। तो ये चीजें सिख तख्त में आपको ये भी सारी चीजें मैंने नीचे बता ही दी और इसमें कुछ जरूरत है नहीं, वही नाम लिखा हुआ है जो मैंने बताया। चलिए अब ये आपका यूनेस्को हेरिटेज में अभी शामिल किया गया है, ये चर्चा में आ सकता है और बहुत ज्यादा चर्चा में आ सकता है, इससे पूछा जाएगा। ये मंदिर हाल ही में आया है इसमें और यूनेस्को में शामिल किया गया, इसलिए यूनेस्को से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो यहां पर हम ये देखेंगे चीजों को और समझेंगे, इसमें क्या समझेंगे, इसमें देखेंगे रामप्पा टेम्पल है जो तेलंगाना का पहला ऐसा टेम्पल है जो यूनेस्को में शामिल किया गया है। अब आंध्र प्रदेश में तेलंगाना में दोनों अंतर है, पहले की बात अलग है, जब से तेलंगाना बना उसमें से पहला जो है, पहला मंदिर जो कि यूनेस्को में शामिल किया गया, जिसका नाम है रामप्पा टेम्पल। रामप्पा टेम्पल में इसमें कह सकते हैं कि ये जो इसका टैग लग गया यूनेस्को का, यूनेस्को के बारे में भी आपको जानना बहुत जरूरी है। इसके बारे में अब ये जाने कि इसमें किसने बनवाया था और कैसे बनवाया गया, किसने बनवाया था। तो आपने काकतीय डायनेस्टी का, काकतीय कह सकते हैं या कैके, काकतीय ही बोला जाता है, वंश ने इसको बनवाया था। तो इससे पहले हम काकतीय वंश से पहले हम इसमें ये देख लें कि ये कहां पर टेम्पल के बारे में थोड़ा जान लें। ये तेलंगाना में वारंगल में स्थित है। इस टेम्पल की जो हाइट है वो सिक्स फीट है, स्टार शेप में बना हुआ है और इसमें वॉल, पिलर, सीलिंग ये सारी चीजें इसमें और बहुत अच्छे से इसका एक यूनिक तरीके से बनाया गया है। और ये काकतीय स्कल्पचर से बोला जाता है, यानी काकतीय जो है, काकतीय डायनेस्टी है, उसने इसको बनवाया था। इस टेम्पल का नाम कह सकते हैं कि क्या, आर्किटेक्ट रामप्पा, इसका नाम इसलिए पड़ा कि जहां आर्किटेक्ट रामप्पा के नाम पर इसका नाम दिया गया। ये कंस्ट्रक्टेड हुआ 1213 एडी में, during the reign of Kakatiya empire. और इसके Recherla Rudra, a general of Kakatiya king Ganapati, Ganapati Deva king के जो जनरल थे रेचरा रुद्रा, उसके उसमें शासन में ये बनवाया गया था, रिकंस्ट्रक्ट किया गया था। और इसको इसके आर्किटेक्ट कौन थे? रामप्पा थे। इसके नाम पर ये इसका नाम रामप्पा टेम्पल दे दिया गया। ये टेम्पल में कह सकते हैं कि रामलिंग स्वरा स्वामी, रामलिंगेश्वरा स्वामी, उसमें कह सकते प्रेसिडेंट, प्रेसाइडिंग डाइटी कौन से हैं? रामलिंगेश्वरा स्वामी।
अब इसमें काकतीय, अब काकतीय से देखो क्वेश्चन UPSC में पूछा जा सकता है, टेंपल छोड़ देगा वो, काकतीय से पूछ लेगा। अब काकतीय से पूछेगा तो काकतीय एम्पायर के बारे में जानना बहुत जरूरी है। काकतीय एम्पायर के बारे में जानेंगे तो आप यहां से इसको देख सकते हैं। काकतीय में 12वीं और 13वीं शताब्दी के दौरान इसे काकतीय इसमें देख सकते हैं, 12वीं और 13वीं शताब्दी सेंचुरी में saw the emergence of the Kakatiyas. इसमें से हमें जो देखना है वो बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि ये कहां कहां पर कैसे कैसे किनसे किनसे इनकी जो जुड़ी थी टेरिटरी जुड़ी थी वो किससे जुड़ी थी। आप देखेंगे चलुक्यास, कल्याणा, कल्याणा के जो चलुक्यास थे वेस्टर्न में, ruling over the small territory near Warangal. यहां पर dynasty was so powerful leader Ganapati Deva और रुद्रमा देवी, ये दोनों इस डायनेस्टी काकतीय के सबसे पावरफुल में आते हैं। प्रताप रुद्रा, जो अगर कहें Pratap Rudra also known as Kakatiya Rudradeva, ये भी काकतीय रुद्रदेवा के नाम से इन्हें जाना जाता था। और इसके बाद देखेंगे कि ये किसके लड़के थे, अगर देखा जाए तो प्रोला सेकंड के लड़के, लड़का था ये, ये किसका लड़का था? प्रोला सेकंड का। और इसके बाद काकतीय ने डिक्लेयर किया था सोवर्निटी के बारे में, सोवर्निटी, और इसका किंगडम जो चला वो ग्यारह सौ पंचानवे तक इसका माना जाता है इनका रूल। और फिर इसके बाद प्रताप रुद्रदेवा फर्स्ट जो प्रथम है उन्होंने तेलुगु लैंग्वेज को यूज किया इंस्क्रिप्शन में, जो स्टार्ट किया, जो इंस्क्रिप्शन इसमें लिखाया गया, जो वर्ड लिखाए गए हैं, जिस मंदिर के बारे में लिखाया गया, जो लोगों के बारे में लिखा गया, उसमें तेलुगु लैंग्वेज को इन्होंने यूज किया है इंस्क्रिप्शन में, यानी अभिलेख में। इसके बाद अगर देखें कि बिफोर एस्टैब्लिशमेंट इसकी जो कैपिटल होती थी, कैपिटल ऑफ काकतीय, उसका नाम था क्या? ओरुगल्लू। ये इसे वरंगल कहें एज द कैपिटल, या फिर कहें इसे Hanamkonda was the first capital of the Kakatiya. इसके बाद देखेंगे इसमें great Italian traveller Marco Polo ने यहां विजिट किया था काकतीय किंगडम के, किंगडम के दौरान, जब रुद्रदेव, रुद्रमा देवी इस टाइम पर बैठी हुई थी गद्दी पर। उस टाइम पर यहां पर ये आई, आया और मार्को पोलो और यहां पर विजिट करके गया। इसके बारे में आर्ट एंड आर्किटेक्चर के बारे में थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं। इसमें देखेंगे आइकोनिक जो है काकतीय का थोरानम, ये किसके द्वारा? रुद्रमा देवी के द्वारा, रुद्रा देवी के फादर के द्वारा ट्वेल्थ सेंचुरी में ये बनवाया गया था।
और ये आप इसमें कह सकते हैं, ये इसमें द सेनिक पखल लेक वारंगल में जो है ये गणपति देवा के द्वारा बनवाया गया था। तो ये भी पॉइंट इसमें रखना है। ये सारे पॉइंट, ये पीपीटी जो है मैं इसमें शेयर कर दूँगा किसमें, आपके टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पे आपको सभी को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम पर ये पीपीटी मैं शेयर कर दूँगा जिससे आपको पीपीटी मिल जाए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब आगे हमारा क्या न्यूज में है उसके बारे में, न्यूज में रहा है ART AND CULTURE में क्या-क्या फेमस है उसके बारे में, क्या-क्या काम और हुआ। आ, एक चीज इसमें ध्यान से देना, कोहिनूर डायमंड है जो which is now among the jewels set the British crown and was mined and the first owned by the Kakatiya dynasty. जो काकतीय डायनेस्टी के द्वारा ये फर्स्ट पहली बार उनका माना जाता है। और ये आज के डेट में देखा जाए जो ब्रिटिश क्राउन है उसके उसमें ये कोहिनूर हीरा लगा हुआ है वो यहीं का था। और इसके बाद ये सोसाइटी जो आपके बारे में मैंने बता ही दिया, बाकी का आपने देख लिया है। चलिए यहाँ पर अब आते हैं थोड़ा सा गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक वैसे देखा जाए गयासुद्दीन तुगलक कौन था, अगर इसमें वर्ड आ गया है तो Ghiyasuddin Tughlaq was, uh, was the founder of Tughlaq dynasty and he was also, uh, the commander of Khilji dynasty. ये खिलजी डायनेस्टी का कमांडर भी था। और इसके बाद इसने गयासुद्दीन तुगलक ने इसको किया और इसी का लड़का था जो ये, इसी का लड़का ये, अ, 1320 में गद्दी पर बैठा, 1324 में इसकी डेथ हो गई थी तुगलक की, गयासुद्दीन तुगलक की। और 1325 में इसका बेटा जिसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, जिसका जौना खान लड़का हुआ, वो गद्दी पर बैठ गया। इसके बाद वो बहुत पढ़ा लिखा था लेकिन थोड़ा सा क्रूर था, समझदार ज्यादा, समझदार बहुत ज्यादा था, लेकिन उसने जो सजदा है, जो आपका पाबोस है, वो, अ, चलाया था उसने, और वो थोड़ा सा जल्दबाजी बहुत करता था, तो उसका सारी चीजें फेल हुई थी। मोहम्मद बिन तुगलक, इसमें वर्ड आ गया तो मैंने इसको मैंने कहा बता ही दूँ, अगर ये, अ, मिडवल हिस्ट्री का पार्ट है तो इसमें फिर इसने क्या किया था, इसने कुछ समय बाद, अ, अ, कैपिटल भी चेंज किया था इसने। कैपिटल कैसे, पहले दिल्ली थी कैपिटल इसकी, देन इसने, अ, जो देवगिरी है, देवगिरी जो, अ, अ, यादव डायनेस्टी थी जो आपके डेक्कन के पास है, वहाँ पर इसने अपना, अ, कैपिटल चेंज किया। इसे लगा कि मैं नॉर्थ का तो सारा काम कर ही रहा हूँ, तो मैं नॉर्थ के बजाय नॉर्थ में मेरा कंट्रोल तो है ही है सारी जगह, अगर मैं कंट्रोल साउथ में कर लूँ तो ज्यादा बेस्ट होगा। तो इसने क्या किया, साउथ में गया, साउथ में गया क्या, महाराष्ट्र के पास डेक्कन के पास जाकर, डेक्कन के पास जो देवगिरी था जहाँ पर खिलजी ने बहुत बार लूटा भी है वहाँ से यादव वंश, यादव वंश का, वहाँ पर इसने अपनी एक अलग से कैपिटल बनाई, इसको छोड़कर कैपिटल चेंज कर दिया दिल्ली से वहाँ देवगिरी, देवगिरी का नाम बदल दिया दौलताबाद, दौलताबाद रखा, लेकिन इसे वहाँ सफलता नहीं मिली। वहाँ हार, वहाँ जितना भी कोशिश की वो सारे, फेलियर रहा वहां पर, तो ये फिर से वापस फिर दिल्ली पे कन्वर्ट हो गया, फिर दिल्ली को राजधानी बनाया और फिर दिल्ली में आ गया। तो ऐसे करके फिर इसका, इसके बाद जो आया, इसके बाद इसका आ, मतलब कजिन था जिसका नाम था फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक के पिता जिसका नाम था राजक, राजक ने क्या किया था कि राजक ने एक जाट लड़की से शादी किया था, जिससे फिरोज शाह तुगलक ने और जौनपुर जो बना है जौना खां के नाम पे बनाया गया है। और इसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने जजिया कर सभी ब्राह्मण, पुरोहित और सभी पे लगा दिया था, क्योंकि उसको लगता था कि मैं मुस्लिम से हूं और मेरी माँ जो है वो हिंदू है, इसकी वजह से ऐसा ना हो कि जो उलेमा है वो ये कहें कि आप हिंदुओं का पक्ष रखने के लिए इस पे आ रहे हो, हिंदुओं का सपोर्ट करने के लिए तुम ये चीजें नहीं कर रहे हो। इसलिए अपने आप को कट्टर दिखाने के लिए उसे जजिया कर इंपोज किया था सभी पर, चाहे वो साधु हो, चाहे संत हो, सेंट कुछ भी हो, वो अब पुजारियों पर इनमें पहले नहीं लगता था। यहां से किया था, अकबर ने बाद में हटाया हटाया है, तो ये बहुत ज्यादा फायदे थे, तो अकबर को इसलिए लोग चाहते थे। तो ये चीज था पॉइंट, तो मैं इसमें आपको मैंने बता दिया, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं मराठ Martand sun temple. Martand sun temple जो है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना है। और मार्तंड सन टेम्पल बहुत बार हम ये क्वेश्चन में भूल जाते हैं, सन टेम्पल हमें एक ही पता है, कोणार्क का सन टेम्पल, बल्कि वास्तव में देखा जाए सन टेम्पल तीन है। मार्तंड सन टेम्पल हो गया, एक गुजरात में सन टेम्पल है, एक जम्मू कश्मीर में सन टेम्पल है, एक उड़ीसा में सन टेम्पल है। तो वैसे देखा जाए तो तीन सन टेम्पल है। तो सन टेम्पल के बारे में भी पूछा जा सकता है, ये अभी चर्चा में रहा है क्योंकि ये अभी तोड़ा गया था, फिर इसका रिकंस्ट्रक्शन होने की बात हुई थी, तो रिकंस्ट्रक्शन की वजह से चर्चा में आ गया था। तो ठीक है, इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। ये है आपका जो जम्मू कश्मीर में बना हुआ है वो ये है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे मार्तंड सन टेम्पल जो है इसे पांडो लाइदेन के नाम से, ये आप लाइदान लाइदन कहें इसे, आ, वो ना बोल देना कि लादेन है, लादेन नहीं है, लाइडन है, लाइडन। ये मार्तंड सन टेम्पल जो है इसे पांडो लैडन के नाम से जाना जाता है। ये हिंदू टेम्पल है और ये सूर्य जी को, सूर्य भगवान को ये डेडिकेट करता है। दूसरी चीज ये है कि जो इस टाइम पे इसे बनवाया गया वो कारकोटा डायनेस्टी ने, जिसका नाम राजा का नाम था, जिसका राजा का नाम क्या था, ललितादित्य मुक्तापीड़ा, इसने आठवीं शताब्दी में इसको बनवाया था। आठवीं शताब्दी में इसे बनवाया और ये चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि इसे अब बात ये देखा जाएगा कि इसमें एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि ये आ, जो मुस्लिम रूलर जो सिकंदर शाह था उसने इसको डिस्ट्रॉय कराया था और इसके बाद से फिर से इस बार गवर्नमेंट ने इसे रिकंस्ट्रक्शन के लिए आदेश दिया था कि इसका रिकंस्ट्रक्शन कराया जाए क्योंकि हिंदू से जुड़ा हुआ है और फिर 370 हटाया भी गया था। जाहिर सी बात है या इस समय जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट क्या कर रही है सभी जगह अभी देखो ज्ञान व्यापी जो वो मस्जिद है उसका भी केस चल रहा है, इसके पहले बाबरी का था, तो यहाँ पर भी वही चीज़ें थोड़ा सा इश्यू चल रहे हैं। तो उसी इश्यू को लेकर इन्होंने रिकंस्ट्रक्शन का मामला दिया। वैसे टेम्पल बना है, अभी भी दिख भी रहा है, तो इसमें कोई बड़ा बड़ा इशू नहीं है। और इसका देखा जाए तो जो आपका अनंतंग है, जो इंडियन यूनियन टेरिटरी जम्मू और कश्मीर में आता है, वहां से लगभग फाइव मील के दूरी पर है, फाइव मील्स के, पांच मील के। और ये सिकंदर, जो मुस्लिम शासक सिकंदर शाह था, सिकंदर शाह मिरी, उसने इसको तोड़वाया था। और इसको पहले देखा जाए तो ये बहुत पुराने मंदिरों में से एक था, ओल्डर देन द कोणार्क और मोढेरा। जो कोणार्क और मोढेरा टेम्पल था उससे पहले ये बनवाया गया था, ठीक है। जो कोणार्क का सन टेम्पल है, मोढेरा यानी मोढेरा, मोढेरा का मतलब है कि ये वहां पर ये भी सन टेम्पल है, लेकिन ये कहाँ बना है, गुजरात में। इनसे पहले ये बिल्ट हो चुका था, इससे पहले ये बनवाया जा चुका था, ठीक है। अब चलते हैं हम इसमें थोड़ा सा इसमें देखेंगे। नेक्स्ट है कुशीनगर, अब बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज टाउन। ये इसलिए चर्चा में था, अभी मोदी जी ने हाल ही में, आपको पता होगा मोदी जी ने क्या किया था, वहां से अभी इंटरनेशनल एक तो एयरपोर्ट बनाया गया है, वहां उसका उद्घाटन करने गए थे। और ये एक तो बुद्ध का यहाँ, यहीं बुद्ध ने कुशीनगर में ही इनकी डेथ हुई थी, जो मल्ल शासक के, मल्ल, मल्लों का शासक था, मल्ल शासक हुआ करते थे, वहां पर एक विश्वकर्मा लोहार था जिसके वहां पर उन्होंने खीर खाई, उनके पेट में दर्द हुआ और वो खत्म हो गए। इसलिए उनमें जो तीर्थ स्थल है बुद्ध के, जो पिलग्रिमेज है, उनमें से एक स्थान इसका भी आता है, जिसकी वजह से हम इसको समझ सकते हैं, पहचान सकते हैं। तो Kushinagar, prime minister Narendra Modi recently inaugurated the Kushinagar international port airport. Airport जो है ईस्टर्न यूपी में पड़ता है, थर्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जो election bound state will mainly service the Buddhist. Tourism circuit बनाया गया है। कहां से कहां देखो, लखनऊ कुशीनगर, लखनऊ कुशीनगर कहां पड़ता है, प्रयागराज लखनऊ, ये ईस्टर्न वाले यूपी में पड़ता है, वो यूपी के ईस्टर्न वाले पार्ट में है, और इसलिए इसको यहाँ से ईस्टर्न वाला पार्ट, ईस्टर्न कहा गया है कि ईस्टर्न में इनका वो था यूनियन, जो हमारे ईस्टर्न यूपी में ये लोकेटेड है, ये देख सकते हैं। इसके पिलग्रिमेज सेंटर वेरी फ्यू बुद्धिस्ट कह सकते हैं इसमें से, जो कि 2011 के सेंसस में देखा जाए यहाँ पर बहुत कम बचे हुए हैं। और कोई ये और पॉपुलेशन जो है, जो बुद्धिस्ट थे पहले उस टाइम पर देखा जाए, दिख रहा होगा आप सब, तो ये पूरा इसमें देखो दिया गया है। कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट्स में लगभग 30.5 से 30, 35.64 लाख पॉपुलेशन ओनली वर बुद्धिस्ट उस टाइम पर थे, बहुत पहले थे। और अब इस टाइम पर कितने हैं, अब पॉपुलेशन पहले इतनी थी, अब देखी जाए तो 4619 बची है, जो कि सिर्फ 0.12% है पहले की। इसकी अगर देखा जाए, जब शुरुआत में 2011 के सेंसस में देखा गया तो इस टाइम पर यहाँ इतने लाख थे पॉपुलेशन, अब देखा जाए तो लगभग इतने हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक, आ, कोई ये बहुत नुकसान इस चीज़ का, तो उनको फील करते हुए इन्होंने इस चीज़ को स्टार्ट किया है।
और कहीं ना कहीं एक चीज और भी है, अ, स्टार्ट का क्या है, सीधा सीधा ये है कि देखो श्रीलंका से भी इसका कनेक्शन है बुद्धिस्ट का, चाइना से भी कनेक्शन है, जापान से, जहां जहां बुद्ध के बौद्ध धर्म के लोग हैं वहां सभी जगह कनेक्शन है। तो कहीं ना कहीं इससे सभी को जोड़ने का एक हमारे बुद्ध का जन्म जो हुआ वो भारत में उनका चला, भारत में सब चीज़ें अच्छी रही। नेपाल, वो लुम्बिनी नेपाल आता है थोड़ा सा पार्ट, लेकिन नेपाल का उतना बड़ा रोल है नहीं, तो नेपाल से भी जुड़ा, सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, जिसकी वजह से हम इसको वो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसमें यह ध्यान से समझना है कि ये जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस ऑफ कुशीनगर, ये वैसे मैंने बह-, बता ही दिया है। Buddhist attend the Mahaparinirvana, Mahaparinirvana when, अ, जब ये खत्म हो गए उसको महापरिनिर्वाणा के नाम से जाना जाता है। और महापरिनिर्वाणा चार सौ तिरासी ईस्वी में, बीसी में, बीसीई में इनका हुआ। और आज ये कुशीनगर के नाम से, कुशीनारा, पहले इसका नाम कुशीनारा होता था, मल्ल रिपब्लिक होते थे, जैसे मैंने बताया यहाँ पर सोलह महाजन पदों में से एक ये माना जाता है। ये अब बाकी ईस्ट में देखेंगे कि area, the area went on to be part the kingdoms, किसका किसका पार्ट रहा ये एरिया, तो आपको मौर्य, शुंग, कुषाण, गुप्ता, हर्षवर्धना एंड पालास, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसका किसका पार्ट था। या बुद्ध से इस बार क्वेश्चन तो Prelims में बुद्ध से क्वेश्चन पूछना 100% श्योर है कि बुद्ध का एक तो मैंने चैप्टर लिया था उसमें पढ़ लेना, बाकी ये पढ़ लेना, एक तो क्वेश्चन जरूर आएगा इससे, 100% क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा। इसकी आपको सोचना बहुत जरूरी है और इससे पढ़ना बहुत जरूरी है जो Prelims का दे रहे हैं एग्जाम उनके लिए। और इसके बाद कह सकते हैं एग्जीक्यूशन, अ, अ, एग्जीक्यूशंस कुशीनगर में वह carried out by the Alexander Cunningham, ACL Carlyle. And इसमें अलेक्जेंडर कनिंघम कौन थे, ये फर्स्ट सर्वेवर, अ, ऑफ द इंडिया कह सकते हैं। इनका नाम, अ, जो आप देखेंगे, अ, इंडियन, अ, आ, ये क्या ASI, archaeological survey of India, archaeological survey of India के ये उसमें पहले सर्वेवर थे। और इसमें इसके बाद देखेंगे कि इन्होंने क्या किया, बुद्धा का जो डिक्ला-, रिक्लाइनिंग हुआ, 6 मीटर लॉन्ग स्टेचू बनवाया गया बुद्धा का इन 1876। इसके बाद कुशीनगर जो बुद्धिस्ट सर्किट में देख लें थोड़ा सा कहाँ कहाँ से सर्किट जा रहा है, तो इस सर्किट आप देखेंगे जैसे मैंने पहले बताया कि कहाँ कहाँ सर्किट जाएगा, ये ट्रांसपोर्ट, अ, ये कह सकते हैं ट्रा-, इंटरनेशनल कह सकते हैं, ट्रांजिशनल, तो Nepal, Sri Lanka and along those in India, जो भी इंडिया में है, नेपाल में है, तो ये एक आपका सर्किट यहाँ से आपको दिख जाएगा। यहाँ पर सर्किट एक बनाया गया है और इसमें बताया गया है जैसे वाराणसी, सारनाथ, पहला सारनाथ क्या था, फर्स्ट सरमन, अ, अ, इस कहते हैं Buddhist, uh, Buddha, Buddha, uh, had given the first sermon in the deer park in Sarnath near Varanasi. तो पहला जब इन्होंने दिया, जब ही, ही, ही achieved enlightenment, after that he, uh, he spoke. And second है श्रावस्ती। श्रावस्ती तो आप जानते हैं, श्रावस्ती में इनका क्या रहा, लुम्बिनी क्या रहा, इसका कुशीनगर में क्या रहा, केसरिया में क्या रहा, वैशाली में क्या रहा इनका, नालंदा में क्या रहा, राजगीर में क्या रहा, बोध गया में क्या रहा। आपको मालूम है बोध गया में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई।
लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ। इस सभी पॉइंट को आपको यहाँ पर कपिलवस्तु भी है, यहाँ दो पार्ट हैं, इन सभी को आपस में जोड़ा गया है, इन्हें जोड़कर एक इनका वो बनाया गया है। ये हमारा क्या बनेगा, इसका एक कॉरिडोर बन जाएगा जहाँ से बुद्ध का रिलेशन जुड़ता है एक दूसरे से। उन सभी पे यहाँ पर जितने भी बुद्धिस्ट होंगे या और भी लोग हैं जो जानना चाहते हैं इसके बारे में, तो यहाँ से जोड़ते हुए यहाँ पर पूरी यात्रा कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यह श्रीलंका से भी जोड़ा गया है और नेपाल से भी जोड़ा गया है, जो आप वहाँ जाकर भी इसमें, अ, उनके बारे में जान सकते हैं, उनके बारे में कुछ ना कुछ वहाँ पर दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, हम थोड़ा सा और चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे। और मैं छोड़ने वाला ना हूँ, ये मत सोचना कि सर छोड़ देंगे अगर ये ख़त्म हो गया, मैं छोड़ूँगा नहीं। अभी मेरे पास ना उसके भी पीपीटी है और मैं उसको भी जो हमने बताया था मैंने मॉ-, मॉडर्न हिस्ट्री, उसका भी मैं यहाँ से ज़रूर करूँगा भी, ठीक है। तो ये है आपके थोड़ा सा बुद्धिस्ट की साइड फीचर्स, इसके भी जान लें कि इनकी ये तो बाकी मैंने बता चुका हूँ, वैसे इसकी जानना, जानने की ज़रूरत नहीं है कि पूरी कहानी वैसे मैं बता चुका हूँ। तो ये वही कहानी है, इनलाइटनमेंट कब हुआ, कैसे हुआ। और एक चीज़ हाँ इसमें समझ लोगे कि बोध गया जो था, बोध गया यूनेस्को हेरिटेज में शामिल है, इतना याद रखो। बाकी चीजें सब वही हैं जो मैंने पढ़ाया है, उसके उसमें दिक्कत नहीं है। Reclining Buddha, Buddha reclining Buddha की बात में यहां से थोड़ा सा देख सकते हो, ये है, हम्म, इसका पढ़ लो, यहां से क्वेश्चन आ सकता है, यहां से समझ सकते हैं इसमें। इसलिए मैं कह रहा हूं कि बुद्धा का इस बार क्वेश्चन आना तय है कि बुद्धा से क्वेश्चन तो पूछा ही पूछा जाएगा, हर बार पूछा जाता है, केवल ऐसा ही नहीं कि इसी बार पूछा जाएगा, हर बार इस बुद्धा से क्वेश्चन कहीं ना कहीं से ये आता ही आता है। तो इसलिए हमें यहाँ पर जानना जरूरी है कि बुद्धा, बुद्धा जयंती तो आप, आप मनाई जाती है 26 मई को। अब ये बात ये है कि 26 मई को क्यों मनाया जाता है, क्योंकि जैसे 26 मई को मना लो या किसी में, अ, मना लो, वैसे इनका बुद्ध का जन्म जो हुआ वो तब उस टाइम पर कैलेंडर तो चलता नहीं था, बीसीई में था, ये 26 मई अपने आप से डिसाइड किया गया है और उसके हिसाब से इसमें बनाया जाता था। तो इसमें क्या हुआ है कि इंडिया का जो लार्ज स्टैच्यू है बुद्ध का, रिक्लाइनिंग बुद्धा, तो उसमें क्या हुआ है कि इसे इंस्टॉल किया गया और international welfare mission temple Bodh Gaya में जो बना हुआ है इंस्टॉल किया हुआ। और ये आपको पता होगा कि the ceremony has been put off due to the COVID nineteen restriction. तो ये है कि इस बार पुट ऑफ किया गया क्योंकि कोविड रिस्ट्रिक्शन थी, इस वजह से सेरेमनी होती है जो इनका बर्थडे मनाया जाता है, उस बर्थडे में इस बार ऐसा आया।
हाँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में इन्होंने देखा था, 100% आएगा इस बार। बट इसमें देखेंगे स्टैचू रिक्लाइनिंग, अ, रिप्रेजेंट में देखा जाए तो स्टैचू को है, आप देखेंगे इसमें कि during the last illness about the inter parinirvana, ये तो हम पढ़ चुके हैं, इसका कोई इतना इश्यू नहीं है, ये सारी चीज़ें मैंने बता चुका हूँ। इसी 80 साल में ख़त्म हुए थे, कुशीनगर में ख़त्म हुए थे, ये सब इनके बारे में हम बता चुके हैं। बस इसमें थोड़ा सा जोड़ना है तो ये चीज़ें जैसे आप अभी उसमें पढ़ोगे साका डायनेस्टी के बारे में और इसके बारे में, तो वहाँ से आपको थोड़ी चीज़ें पता चल जाएँगी कि गंधारा आर्ट भी इसको रिप्रेजेंट करता है। गंधारा आर्ट के द्वारा फर्स्ट डिपिक्टेड जो है वो गंधारा आर्ट में इनकी मूर्ति बनाई गई थी, और इसी तरीके से बाकी चीज़ें सारी हमने बता दिया था। और इसमें ये कि कह सकते हैं कि इन्होंने रियलाइज किया था कि डेथ रिबर्थ होता है, जन्म मरण होता है, लेकिन ही, uh, ही didn't mention, he didn't mention about the god and talk about the god. ना ही इन्होंने बात किया, ना ही कहीं इसकी चर्चा की है। ये मैंने पहले बताया, ना ही एग्जिस्ट करते हैं कहते हैं, ना ही इन्होंने कहा कि ये नहीं करते हैं एग्जिस्ट, दोनों चीजें हैं। तो दोनों चीजों के बारे में आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है कि इनका स्टैचू जो है अब आउटसाइड इंडिया के बाहर कहाँ का बना, थाईलैंड में भी है और भी बहुत साउथ ईस्ट एशिया में बनाया गया है, जैसे चाइना है, ऐसे जहाँ जहाँ बुद्ध को फॉलो करने वाले हैं वहाँ भी इस इनके वो बने हुए हैं स्टैचू, वहाँ पर भी देखा जा सकता है। ठीक है, चलिए अब यहां पर हम देखेंगे ये बोध गया का ही है, आ, इसको आप इसमें कर सकते हैं, बस बोध गया ही चल रहा है, तो ये तो मैंने बता ही दिया, तो अब इसका कोई इश्यू है नहीं इतना ज़्यादा। मैं इसे बताऊंगा, मैं पहले मेरा चैप्टर देख लेना जो मैंने पढ़ाया है, उससे क्लियर हो जाएगा, तो इसका जरूरत इतनी पड़ेगी नहीं। अब है आपका mini, mini, miniature sculpture of the Buddha found in Udupi. Udupi में फाउंड किया गया है ये, थोड़ा सा छोटा सा, छोटा सा स्कल्पचर देख रहे हो, छोटे से छोटे से गोलू मोलू टाइप के बैठे हैं भगवान, और ये बड़े अच्छे छोटे से, तो ये फाउंड किए गए अभी हाल ही में। तो ये उडुपी, उडुपी जो आपका कर्नाटका में डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर इन्हें देखा गया है, वहां पर इन्हें फाउंड की गई है छोटी सी मूर्ति उडुपी में, और जहाँ जगह है अलेम्बी, अलेम्बी नाम है, वहां पर इन्हें देखा गया है और इसकी वजह से चर्चा में आ गया। इसे बताया जाता है कि यहाँ पर लगभग नाइन्थ सेंचुरी में जो ये सॉरी नाइन सेंटीमीटर के हैं ये, और फाइव सेंटीमीटर वाइड और दो सेंटीमीटर थिक, इनकी जो चौड़ाई है दो सेंटीमीटर है, दो सेंटीमीटर, और जो आ, आपकी इसमें जो वाइड है चौड़ाई ऐसी देखी जाए, मोटाई दो सेंटीमीटर, चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर और लंबाई जो है नाइन सेंटीमीटर, तो बहुत छोटी सी है, इसलिए इसे मिनी स्कल्पचर बोला गया है, मिनिएचर बोला गया है इसलिए। और यहाँ पर देखा जाए तो below the six disciples seated either of the Dharma Chakra. Dharma Chakra का मतलब क्या है? धर्म चक्र का आप कह सकते हैं great wheel of the law, great wheel of the law ये बोला जाता है। When he achieved enlightenment, that part, that part is called the Dharma Chakra Pravartana. Parivartana you know very well, which is called. तो इसी को हम uh, uh, Dharma Chakra Parivartan is also called the great wheel of the law because it means, it, it represents eight spokes and eight fold paths, that's why you can say. तो ये चीज है धर्मचक्र। धर्मचक्र मुद्रा में भी ध्यान रखना, धर्मचक्र मुद्रा के उसमें बैठे हैं। धर्मचक्र मुद्रा कौन थी, मैंने बताया था, ये है धर्मचक्र मुद्रा। तो ऐसी मुद्रा में बैठे हुए हैं, तो धर्मचक्र मुद्रा में यहाँ मिले हैं। छोटी सी मूर्ति है धर्मचक्र मुद्रा में बनाई गई है, जिसमें से धर्मचक्र मतलब ये व्हील बनाता है और ये रिप्रेजेंट करते हैं स्पोक्स को। तो ये यहाँ से इसमें देख सकते हैं, ये चीज है यहाँ पर। और आपको अब चलते हैं धौलावीरा। पिछली बार भी धौलावीरा से क्वेश्चन आया था, इस बार भी हो सकता है कि रिपीट कर दे, नहीं करेगा तो जो इंडस सिविलाइजेशन के टाइम पे जितनी सिटी है उनके बारे में अच्छे से आप स्टडी कर लेना, क्वेश्चन जरूर वहां से आएगा कुछ ना कुछ, क्योंकि अगर ये चर्चा में रहा है तो इस वजह से यहां पर इंडस सिविलाइजेशन से क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है। वो एक चर्चा में रहेगा तो पूरे इंडस सिविलाइजेशन से वो क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए इंडस सिविलाइजेशन पार्ट आपको पढ़ लेना है। मेरा भी लेक्चर, उसमें भी लेक्चर पड़ा हुआ है, वो भी आप देख सकते हो, समझ सकते हो। इसलिए यहां पर आप देखेंगे धौलावीरा गुजरात में है, यूनेस्को हेरिटेज में अभी टैग इसको प्राप्त हो गया है, यूनेस्को हेरिटेज का टैग इसे मिला है, जिस वजह से ये चर्चा में था। इसके बाद इसमें देखेंगे फोर्टीन्थ ट्रीजर इन इंडिया कह सकते हैं, to be given UNESCO world heritage, the first site of the ancient Indus valley जो है उसमें से गेट टैग, ये टैग मिला है। और other than India, Italy, Spain, Germany, China, France and over have forty over more world heritage site है। अबाउट द धौलावीरा के बारे में मैंने बताया है। धौलावीरा के बारे में देखा जाए तो ये लगभग, ये आपका एक तो पहली बात ये बताना है इंडस सिविलाइजेशन का है, और ये गुजरात में है, गुजरात में लोकेटेड है, हड़प्पन साइट में से एक है। ये कच्छ के पास मिलता है, रन, रन ऑफ कच्छ, कनी कच्छ के उसमें देखा, देखने को मिलता है। और एक आ, आज की डेट में ये एक छोटा सा लैंड बचा हुआ है, उसमें से देखते हैं। और ये ऐसा माना जाता है कि ये मिलेनियम यानी third to mid two hundred two second millennium BCE में बना होगा। यानी जब उस टाइम पर जब नियोलिथिक के बाद जब शुरुआत हुई तो पहले नियोलिथिक में क्या था, गांव बन, गांव बनने शुरू हो गए थे, मड हाउसेस बनना शुरू हो गया था। इसके बाद क्या हुआ था कि वो जैसे जैसे ये, आ, ये आगे थोड़ा सा और डेवलप हुए तो ये इंडस सिविलाइजेशन में चेंज हुआ। इंडस सिविलाइजेशन में तीन फेज था। पहले जब स्टार्ट हुआ फर्स्ट फेज जो three hundred, three thousand B C से लेकर twenty seven, twenty six hundred B C तक जब चला तो उसके बीच में ये, आ, जो, आ, कैसे जो आपके अनबेक्ड ब्रिक थे यानी कच्ची ईंटों से बनाए जाते थे, यानी टाउन में गांव चेंज होना शुरू हो गया था। इस उसी टाइम पर ये बनना शुरू हुआ। और जब ये, अ, planned city, well planned city है और टाउन बनना शुरू हुए, इसके बाद से जब आपका बीच का पार्ट 1600 से लेके वो 2600 से लेके 1900 बीसी में, यानी 2600 से लेके उन्नीस सौ, नाइनटीन हंड्रेड बीसी के बीच में जब चला उस टाइम पे सिटी बनना शुरू हुआ और ये यहाँ पर आ गया। और ये आप देखेंगे Dholavira is located two hundred, two fifty, kilometre from the Bhuj. Bhuj movie भी आई थी, इसलिए भुज से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता। भुज मूवी भी थी तो कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन जोड़ सकता है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान से, कनेक्शन कैसे जोड़ सकता है वो चीजें। It is two seasonal streams, Mansar and Manhar. अब ये आपको थोड़ा सा इंडस सिविलाइजेशन के बारे में यहाँ देखेंगे, चीजें बाकी आपको नजर आ जाएँगी और ये बैकग्राउंड इसका पूरा आपको पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए, अब यह है कोणार्क सन टेम्पल। कोणार्क का जो सन टेम्पल है उसकी बात करें। एक सन टेम्पल कौन सा था जो जम्मू कश्मीर में था, अब ये सन टेम्पल दूसरा है, ठीक है। अब इस सन टेम्पल के बारे में थोड़ा सा देख लो, ये चीजें अभी हमने वैसे देखा है और इसको इसलिए चर्चा में आ गया है। एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें दो तीन चीजें हैं, दो तीन चीजें इसमें चर्चा में रही हैं। एक तो पहली बात यहाँ की जो म्युनिसिपैलिटी थी, म्युनिसिपैलिटी ने, एमसीडी ने कुछ इसमें गड़बड़ किया था, तोड़ने ओड़ने की बात हुई थी, इसकी वजह से भी चर्चा में था। और इसके बाद और भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने इसे carrying the conversion of the sun temple at the Konark, the ministry new of new and renewable energy has taken the complete solarization of the Konark Sun Temple and Konark town in Odisha. ये पूरी तरीके से सोलर एनर्जी में आ रहा है, जो रिन्यूएबल एनर्जी यूज की जाए उसके तहत इसको रखा गया है। और थर्टीन सेंचुरी में बनाया गया था और इसके जो राजा थे जिसने बनवाया था उनका नाम था नरसिम्ह देवा। ये गंग डायनेस्टी के ये भी शासक थे, ठीक है। इन्होंने इसको बनवाया और उन्नीस सौ चौरासी में ही 1984 में ये यूनेस्को हेरिटेज में शामिल हो चुका था ये मंदिर। और इस चीज में आप देख सकते हैं Kalinga architecture, heritage, exotic beach, silent natural beauty, इसमें ये सारी चीजें। बाकी आपको इसको ब्लैक पगोड़ा इसे कहा जाता है और ये चीज इसमें देख सकते हैं। व्हाइट पगोड़ा कौन सा कहा जाता है? टेम्पल पुरी, जगन्नाथपुरी को व्हाइट पगोड़ा और इसको कहा जाता है ब्लैक पगोड़ा। तो ये इस चीज को थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, बाकी आपको चीजें सारी पता है। लिंग राजा टेम्पल की बात करते हैं तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने यहाँ पर भी इसको डेमोलेशन, जो भुवनेश्वर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इसको भी थोड़ा सा तोड़ा है लिंगराज टेम्पल। इसको जब यहाँ पर ध्यान समझ, जब डिमोलाइज किया गया भुवनेश्वर डेवलपमेंट अथॉरिटी बीडीए के द्वारा, यानी एमसीडी वहां कहा जा सके, तो उसके द्वारा जब यहाँ तोड़ा गया तो इन्होंने इसके बीच में इंक्वायरी बैठ गई कि ऐसा क्यों कर सकते हो, कैसे तोड़ सकते हो, कोई धरोहर है हमारे यहाँ की, तो इसको आप नहीं तोड़ सकते। इस वजह से ये चर्चा में आ गया। इस वजह से इसमें इशू यही था, तो इसमें इन्होंने कहा एसआई ने is the custodian of the Lingaraj shrine which is protected under the ancient monuments and archaeological site and remains act I M A S R act. इसके तहत ये हमारे कब्जे में था और हमारी इसकी देखरेख होनी चाहिए थी। बिना हमारे परमिशन के आपको कैसे इसको डिमोलिश कर सकते, कैसे इसको तोड़ सकते हो, ये बहुत गलत है, इसमें एक्शन होना चाहिए। तो इस चीज को लेकर फिर यहां से local municipal official did not take the permission before carrying out the demolish. तो ये चीजें हैं, इसकी वजह से चर्चा में आ गया और ये ये बहुत ज़्यादा उसमें देखा गया। तो इसके बारे में थोड़ा सा चीज़ें होती हैं कि ऐसे चीज़ें हमें देख लेना चाहिए और इस टेंपल के बारे में अगर और थोड़ा सा जानना है तो ये आप लिंगराज टेंपल का ये देख सकते हैं। अबाउट द टेंपल, ये टेंपल कहाँ लोकेटेड है और किसने बनवाया था, ये चीज़ हमें थोड़ा सा ध्यान देना है। इसमें टेंपल को कैसे डेडिकेट करता है, भगवान शिव को डेडिकेट करता है। और देखो भगवान शिव को डेडिकेट करता है, कलिंगा आर्किटेक्चर इसमें यूज हुआ है। और इसमें जो किंग थे उनका नाम था जजाति केसरी ऑफ सोमवंश। सोमवंश के जजाति केसरी ने इसको बनवाया और यह एक रेड स्टोन से पूरा बनाया गया है। क्लासिकल एग्जाम्पल है, कलिंगा स्टाइल में बनाया गया है। कलिंगा जो आर्किटेक्चर है वो कैसा है, आर्किटेक्ट कैसा यूज किया, आर्किटेक्चर कैसा यूज किया गया है कलिंगा स्टाइल में। तो इस तरीके से इसमें, और इसमें कुछ इमेजेस है तो भगवान शिव को ये पूरा रिप्रेजेंट करता है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे पिक्चर हैं जो भगवान विष्णु के भी लगे हुए हैं और कुछ ऐसे चीजें जो कि आप कह सकते हैं गंग रूलर से भी संबंधित है ये। वैसे रूलर कौन से, सोमवंश के थे। इसमें बारहवीं शताब्दी में जब जगन्नाथपुरी जब उस टाइम पे बिल्ड हो रहा था तो गंग वंश ने यहाँ पर भी कुछ चीजों ने कुछ चीजों को यहाँ पर बनवाया था, कुछ चीजें उन्होंने भी यहाँ रखवा दी जिससे उनका भी नाम इसमें जुड़ गया। ये है। अब इसमें देवला स्टाइल, ये देवला स्टाइल आप नहीं समझ पाएंगे, देवला स्टाइल भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देवला स्टाइल में इन्होंने इसलिए कि यहाँ पर लिंगराज टेम्पल जो बना देवला स्टाइल बनाया गया है, इसमें फोर कंपोनेंट है जिसका नाम है विमाना, जो कि आपका सैनक्टम, फिर है जगमोहना, असेंबली हॉल बनाया गया है जिसे जगमोहना बोला गया है। इनके नाम दिए गए हैं, ठीक है, ये अलग अलग दिख रहा है ना, ये इनके नाम दिए गए हैं। ये है आपका गर्भगृह, ये रेखा देवला, ये है एक्सिस वेस्ट ईस्ट, ये है पीड़ा देवला, ये है आपका खंडारा डेवला। तो ऐसे इनके नाम दिए गए हैं, वही नाम यहाँ पर दिया गया। एक है फेस्टिवल हॉल जिसका नाम दिया गया है नाता मंदिरा, और इसके बाद है आपका भोगा मंडापा जो हॉल ऑफ ऑफरिंग बोला गया है, और ये हमारे इसके नाम। अब आते हैं सम, आ, समन संबांदर बंदर। संबंदर की बात करें, ये है संबंदर, ये फोटो आप देख रहे हैं संबंदर। ये चोला डायनेस्टी को बिलोंग करता है। इन्होंने एक डांसिंग चाइल्ड सेंट, एक ऐसा जो छोटा सा बच्चा, एक ऐसा साधु बच्चा छोटा सा, एक कोई सेंट हो जो उस डांस कर रहा है, उसको बिल्ड करवाया था चोला डायनेस्टी ने। यहां से बिलोंग करता है, उन्होंने इसको बनवाया होगा उस टाइम पर। और इसने National Gallery of Austria Australia यहां पर अनाउंस किया, has announce that the return 14 work of art from the its Asian and collection of India to India including Samba. तो ये है संबदार, ये आपका नाइन मार्च कह सकते हैं, उनमें नाइन मार्च में से एक ये भी है। और three saints active in South India from the six nineteen, तो ये थोड़ा सा पढ़ लेना, लेकिन इतना खास नहीं है। कहीं ना कहीं इसमें ये बताते हैं कि इसमें जो एक पूजा की जाती है और इसको माना जाता है, जो इसमें सॉन्ग गाए जाते हैं वो भगवान शिव से रिलेटेड चीज़ें होती हैं। तो कहीं कहीं माना जाता है कि भगवान शिव की मूर्ति का रिप्रेजेंट किया है, लेकिन कहीं कहीं माना जाता है कि सिर्फ चाइल्ड डांसिंग गर्ल का, जैसे कि एक डांसिंग गर्ल मिली थी इंडस सिविलाइजेशन के टाइम पे वो ऐसा मान के छोड़ दिया जाता है। तो ये चीज़ें। इसके बाद चलते हैं हम थोड़ा सा यहाँ पर सत्रास। सत्रास क्या है, सत्रास के बारे में थोड़ा सा बात करें। ये आपको बाकी इसमें देखते हैं तो ये आपका एक्सप्रेस इंडिया में आया था न्यूज़ में, इस वजह से चर्चा में है। तो एक मिनट रुकेंगे थोड़ा सा। अच्छा, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि सर इतना आप पढ़ा रहे हो और इससे क्या होगा। देखो बात क्या होती है, कभी कभार पीडीएफ ही शेयर कर देते हम पढ़ लेते, कभी कभार होता है कि चीज़ें हम पढ़ते हैं और जल्दी भूल जाता है, लेकिन जब चीज़ें हम सुनते हैं वो देर में भूलती हैं, देर में रहती हैं, देर तक रहती हैं आपके माइंड में। और कभी कभी ऐसा होता है जब एग्जाम में आता है तो हमें याद आ जाता है यार उन्होंने इस चीज़ को बताया था, समझाया था। इसलिए बेस्ट ये होता है कि आपके माइंड में वो चीज़ रहे। हो सकता है कि आप शायद उतने सीरियस नहीं लेते, लेकिन आप शायद पढ़ोगे तो ज़्यादा चीज़ें आपके माइंड में आ जाएंगी, ठीक है। अब इसमें से देख लेना है ये आपको कि सत्रास क्या है। Monastic institutions created a part one of the sixteen century neo Vaishnavite reformist movement started by the Vaishnavite saint reformer Srimanta Shankara, Sankaradeva चौदह सौ उनचास से लेके 1449 टू 1596 में इन्होंने जो एक रिफॉर्मर के रूप में थे, ऐसे साधु जो रिफॉर्मर समाज सेवक, उन्होंने इसको स्टार्ट किया। इसमें से मेन जो है ये एक, अ, जो स्टार्ट हुआ, जो चीज़ को आया वो क्यों हुआ। एक तो पहली बात पिक्चर, आप पिक्चर उतना शायद दिख नहीं रहा, मुझे तो नहीं साफ दिख रहा, आपको शायद साफ दिख रहा होगा, कैमरा अच्छे से कैप्चर कर रहा होगा, लेकिन फिलहाल में मैं आपको इसमें थोड़ा सा, अ, चीज़ें देख सकते हो। बाकी ये एक तरीके से ये कह सकते हो कि डांसिंग और इन सभी भक्त और मॉन्क, ये कहीं ना कहीं इसको इन्फ्लुएंशियल कह सकते हैं। कौन सा सत्राधिकार monk, known as monks known as a bhakta के नाम से जाने गए हैं, जो, uh, जो inducted into the satras at a young age, and they may, may, may not be, celebrate, but इसमें कह सकते हैं kind of satra they are inducted to into. तो इससे अंकारा फिलोसफी इनकी क्या थी, इसका मेन ये था कि ए, आ, मेन एक चीज से कि एक, एक भगवान रखो, एक मंदिर रखो, एक धर्म रखो, सारी चीजें एक क्यों नहीं हो जाएं। अगर एक हो जाती हैं तो डिस्प्यूट ही बंद हो जाएगा। रिफॉर्मर, इनका रिफॉर्म है, ये जो रिफॉर्म है सत्रास, मेन ये है, जो ये थे ना, मेन इनका ये क्या था, मेन इनका ये है कि जो भी चीजें हैं वो सब एक क्यों नहीं कर देते। एक कर दोगे तो लड़ाइयां नहीं होंगी, छुआछूत नहीं होगा, भेदभाव नहीं होगा, सारी चीजें से हम बच जाएंगे। ये इनका मेन मोटो था जो इन्होंने शुरुआत की, यही फिलॉसफी थी इनकी, ठीक है।
अब चलते हैं डांस म्यूजिक पेंटिंग आर्ट में, जो आपका आ सकता है करकत्थम डांस। करकत्थम डांस को यहाँ पर देखेंगे, करकत्थम डांस आप देखेंगे, देखो इसे कारकत्थम, काराकत्थम डांस और कथक डांस दोनों में अंतर है, ठीक है। ये कथक डांस, ये देखो बिरजू महाराज, इनका पंडित बिरजू महाराज ये इन कथक डांस कर रहे हैं, ये काराकत्थम है, इसमें इसमें डिफरेंस है। तो इसमें ये ध्यान से समझना है कि इन, आ, ये ऐसा क्यों हुआ और ये चर्चा में क्यों रहा है और ये क्या है इसमें। ये इन्होंने खत्म हुए इसलिए चर्चा में आ गया है ये काराकत, कथक डांस, और बिरजू महाराज खत्म हुए थे पंडित बिरजू महाराज, और ये कथक डांस ये इसलिए है कि ये इसको ऑर्गेनाइज किया गया, ऑर्गेनाइजेशन, कह सकते हैं organisation has demanded the Karakattam also known as a Kumbakkali in certain parts, कुछ इसमें जैसे देखा जाता है। और ये केरला के कह सकते हैं एग्रीकल्चर आर्ट में शामिल किया जाता है, एग्रीकल्चरल फॉर्म में इसे देखा जाता है कि कहीं ना कहीं जब एक आ, ये मैं आपसे कहूँ कि कभी कभार होता ना कि आ, हम कोई चीज़ शुरू कर रहे होते हैं या कुछ ऐसा, तो बहुत सारी जगह अलग-अलग सिस्टम होते हैं कि आ, जैसे त्यौहार मनाता है कोई कि अब बैसाखी का है यानी बोने का टाइम आ गया खेतों का, या ठंडियों में है तो गेहूं बोने का टाइम है, कुछ त्योहारों को भी इंडिकेट कर देते हैं कि जैसे अब हुआ तो अब मतलब ये जैसे कि पोंगल है तो कई जगह एग्रीकल्चर जब पोंगल की से जब ठंडियों में आपकी मकर संक्रांति होती है उस टाइम पर कई जगह नाम है, जैसे उस टाइम पर बोने का टाइम आता है, खेती करने का टाइम आता है, उसको रिप्रेजेंट करता है। सेम ऐसे ये भी है और recognise as the agricultural art form, form of Kerala. कथा जो काराकत्थम है ये एंशियंट फोक डांस है जो तमिलनाडु का, और ये इसमें रेन गॉडेस के नाम से जाना जाता है कि भगवान, अब रेन गॉडेस कहें देवी, बारिश की देवी, वर्षा देवी से बोला जाता है कि भगवान बारिश करा दो जिससे हमारी खेती अच्छी हो, उसके लिए यहाँ पर इसके लिए परफॉर्म किया जाता है। परफॉर्म करने से उन्हें लगता है कि भगवान खुश होगा और बारिश करा देगा, ये देवी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद पंडित बिरजू महाराज जो हैं वो भी हाल ही में ख़त्म हुए हैं और कथक डांस में इन्हें एक बहुत अच्छा नॉलेज था, बहुत महान डांसर थे इनकी। और ये पद्म विभूषण उन्नीस सौ तिरासी में संगीत नाटक, नाटक अकेडमी अवार्ड एंड कालिदास सम्मान से इन्हें नवाजा गया है, अवार्डेड हैं। और ये इनके हाल ही में जब ख़त्म हुए, इन्होंने कई उसमें फिल्मों में गाना काम किया, बहुत सारी फिल्मों में डांस, डांस तो सिखाते ही थे, और इन्होंने ये कह सकते कथक के महारत हासिल थी इन्हें। और ये भी कह सकते हैं जो काल का विंद, विंदादिन ग्रहणा ऑफ लखनऊ से बिलोंग करते थे। जैसे इनका घर होता है ना कि मैं कौन से घराने से बिलोंग करते हो, वैसा घराना था इनका, घराना कह सकते हैं काल का विंदादिन घराना से, ये लखनऊ घराने से बिलोंग करते थे। और कथक डांस इनका क्लासिकल कथक डांस अच्छे से आता था। इनका जन्म जो हुआ फोर्थ फरवरी 1938 में लखनऊ में हुआ था।
ठीक है। अब कथक के बारे में थोड़ा सा और जानना है तो ये थोड़ा सा पढ़ सकते हो इसमें। तो ये चीजें हमारी, अ, इस वजह से चर्चा में रहा। इसके बाद चलते हैं, why the Andhra Pradesh banned 100 years old play, uh, Chintamani प-, अ, पांडे नाटकम। ध्यान समझना, ये आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर। Why has Andhra government banned the 100 year old play, जो चिंतामणि पांडे नाटक, नाटकम कह सकते हैं, एक ऐसा प्ले था, एक ऐसा नाटक था, ऐसा ड्रामा था जो चला करता था, पुराना, 100 साल पुराना है। आंध्र प्रदेश ने उसे बैन कर दिया। क्यों बैन किया, इस वजह से चर्चा में आ गया। तो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में बंद किया चिंतामणि पांडे नाटकम। चिंतामणि पांडे नाटकम क्या है, कैसा है, तो आपको मालूम होगा कि 1920 में इसे कालाकुरी नारायण राव ने इसको लिखा था। किसने लिखा था? कालाकुरी, कालाकुरी नारायण राव ने इसे 1920 में यह नाटक लिखा गया, जिसमें से 2020, बी, अ, 2020 कहें ये, तो ये क्या हुआ, 2020 और 1920, इसमें से दोनों में 100 साल का अंतर हो गया। 100 साल के बाद इसको बंद कराने का वो हो गया कि आदेश है कि इसको बैन कर दिया जाए। ये प्ले जो है वो ऐसे देखा जाए तो ये कृष्ण भगवान को ये रिप्रेजेंट करता है, उसमें भजन गाए जाते हैं, लेकिन इसमें कैसी is quoted by the Subbi Shetty, business from the Arya Vaishya Vyasa community who losses his wealth and family due to the attraction to Chintamani. अब इसमें से ध्यान से ये चीजें देखो, बहुत सारी चीजें होती हैं जो हम ये को-, जो कोर्टेड कह सकते हैं, सी इज कोर्टेड। अब जब भगवान का भजन हो रहा है, भगवान के बारे में चर्चा हो रही है, तो इसे बंद करने की क्या जरूरत थी? इसमें कहा गया कि इसमें क्या हुआ कि बात ये हुई, जो आर्य व्यास, व्यास से, आ, कह सकते हैं व्या, व्या, व्यास तो कम्युनिटी, उनके उससे बिजनेसमैन है वो, उन, उनसे कह सकते हैं हु लॉसेस हिज वेल्थ, जब उन्होंने अपना पैसा या कुछ ऐसा वेल्थ का कह सकते हैं कि फॉर्मली ड्यू टू अट्रैक्शन चिंतामणि की वजह से उन्होंने कभी लॉस कुछ खोया हो, कुछ खो दिया, तो उसकी वजह से यहाँ पर आया कि इसको बंद करना चाहिए। मेन इशू जो था तो वो यहाँ पर थोड़ा सा हम इसमें देख सकते हैं, वो इशू के बारे में थोड़ा सा देख, कंट्रोवर्सी क्या था इसके आसपास, कि ये एक तो ये था कि, आ, कहीं ना कहीं देखो कंट्रोवर्सी का मामला भी है, दूसरा इसमें धर्म का मामला तो है ही है। और फिर आंध्र प्रदेश में ये बड़ा बड़ा मुद्दा भी है, हिंदू मुस्लिम का बहुत चलता है वहाँ पर, तो ये चीज़ को लेकर तो यहाँ पर थोड़ा सा हम देख लेंगे। अगर हम देखते हैं इसको समझते हैं तो इसमें ये है कि originally play had the social message. अगर ओरिजिनली पे, पे, अ, प्ले किया जाए जो शुरुआत से है तो ये सोशल मैसेज देता है।
बट कुछ सालों से ऐसा हो गया है कि इसे मॉडि-, मॉडिफाई करके इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। मॉडिफाई किया जाएगा तो इसमें क्या हुआ, एंटरटेनमेंट बना दिया गया है, मॉडिफाई करके इसमें एंटरटेनमेंट ज्यादा दे दिया गया है। मतलब भगवान के भजनों से अब ये एंटरटेनमेंट में चेंज हो रहा है। इसकी वजह से लोगों को लगा और या उनको सरकार को लगा कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा गलत है, जो कि एक कहीं ना कहीं कंटेंट डायलॉग ऑफेंसिव है, दंडात्मक है, वो नहीं होना चाहिए। अब इससे नुकसान हो रहा है और इससे लोगों को गलत मैसेज जा रहा है। जो मैसेज के लिए था वो मैसेज तो अब मिल ही नहीं रहा, जो भगवान का मैसेज था वो अब नहीं मिल रहा, अब इसमें गलत मैसेज मिला, अब एंटरटेनमेंट कराया जा रहा है, वो नहीं होना चाहिए। जिससे लोगों का क्या हो रहा है कि इससे लोगों की स्पेशली क्या है कि मेड फन ऑफ, ये क्या है, तो इसमें कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि ये एक ऐसा है कि कहीं ना कहीं किसी चीज का करेक्टर उछाला जाए या किसी का वेल्थ का नुकसान हो रहा है, कहीं ना कहीं धन या हर चीज का नुकसान है, इससे बंद कराया जाना चाहिए, इसका कोई मतलब नहीं है, ऐसा इनका कहना था। तो इसमें आपको ये चीजें आएँगी कि इसमें फिर क्या, आ, जो देखने को आपको मिलेगा, तो इसलिए आर्य, आर्य जो कम्युनिटी है इसने पिटीशन डाला government for several years ban the play saying it, uh, portrays them in negative light. तो इस चीज़ को इन्होंने पिटीशन गवर्नमेंट को, आ, आ, इन्होंने पेश किया था आर्या वैश्या कम्युनिटी ने for several years to ban the play. तो बस उसी वजह से चर्चा में आ गया। अब चलते हैं मधुर मैट्स, ये आपका मैट्स है, मैट, और ये इसलिए चर्चा में इसे जीआई टैग मिल गया है, यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन, इस वजह से चर्चा में आ गया। जीआई टैग मिल जाना अपने आप में ये हैंडीक्राफ्ट्स है, जैसा आप देख रहे हैं हैंडीक्राफ्ट्स, जैसे बीच में आ, वो भी आपका हैंडीक्राफ्ट्स जो था, तो आपको ये नजर आएगा कि जो हैंडीक्राफ्ट्स था उस टाइम पर जब कोविड बहुत तेजी से चल रहा था उस टाइम पर भी ये, आ, जैसे मास्क में मधुबनी, मधुबनी पेंटिंग चर्चा में थी, वैसे ये भी चर्चा में है। और ये है मधुर मैट्स, चटाई है जो कि बनाई जा रही है, जो कि यूनिक, अ, वेस्ट ऑफ बंगाल की एक यूनिक उसमें माना जाता है मधुर फ्लैट, और ये इसमें आकर इसको चर्चा में रहा है। और इस वजह से यहाँ कह सकते हैं कि ये इसे जीआई टैग मिला, जीआई टैग मिलने की वजह से ये इसमें चर्चा में आ गया और ये बनाया गया। एक सेकेंड रुकेंगे मुझसे, एक मिनट।
चलिए इसमें देख लेते हैं आगे। ये इसलिए चर्चा में आ गया कि जीआई टैग मिला और इसमें ये चीज़ आपको देखने का, तो इसके बारे में पूछा जा सकता है और आप इसको थोड़ा सा देख लेंगे। अब बाकी इसमें कुछ नहीं है। आ, किस चीज़ से और किसने शुरुआत किया था, इशू किया क्या, आ, उस चीज़ को देखा, जागीरदारी कैसे किया, तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में। Nawab Ali Vardi Khan, Ali Vardi Khan issued the charter to land owning Jagirdars in his regards. As the result, it, uh, it is obli-, obligatory to supply the, uh, must land mats for use in the collect, uh, collectorate. तो उसके लिए इन्होंने शुरुआत किया और इस वजह से चर्चा में आया, हैंडीक्राफ्ट्स में आता है, तो चीज़ों को ये देख देंगे। अब इसमें जानते हैं हम थोड़ा सा कि ये जो आप देख रहे हो, ये देख लो आप, मलखम्ब। मलखम्ब आप जानते हैं, मलखम्ब का गेम इस समय बड़ा चल रहा है, ओलंपिक में भी चल रहा है, बहुत सारे गेमों में आने लगा है और ये चर्चा में रहे बहुत सारे गेम। तो उन गेमों के गेम्स के बारे में जानेंगे, हर जगह इसका अलग-अलग ये सारे गेम हैं, इन गेम्स के बारे में भी देखेंगे, थोड़ा सा समझेंगे, ठीक है। तो ये four indigenous martial art form है देखा जाए, और खेलो इंडिया यूथ गेम्स, अ, में रखा गए हैं ये, और कहीं ना कहीं ये चारों गेम्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछा। वैसे गेम UPSC में नहीं आता, लेकिन फिर भी, लेकिन ये, अ, ART AND CULTURE के फॉर्म में आपसे पूछ सकता है। तो गेम तो पूछता नहीं, लेकिन ART AND CULTURE के फॉर्म में पूछ लेगा तो फिर आपको देना पड़ेगा जवाब। इसलिए मैं बता दूँ आपको कि इसमें स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने इसे फोर इंडिजीनियस जो स्वदेशी हमारे मार्शल आर्ट है उसको इन्होंने रि-, वो किया है, रिप्रेजेंट किया है, और इनको जानना चाहिए सभी को क्योंकि हमारे देश की चीज़ें हैं। तो इसमें मलखम्ब जैसे सबसे पहले आता है मलखम्ब। मलखम्ब में ट्रेडिशनल फॉर्म है जिम्नास्टिक का एक, और ये लकड़ी का एक खंभा होता है, उसमें, आ, बहुत ऐसे कई सारी चीज़ें हैं कि यो रोज़वुड या लकड़ी का उसमें तेल भी लगाया जाता है। तेल के बाद इसमें पै-, इसमें पैरों से चढ़ना या सर के बल च-, सर नीचे पैर ऊपर इसके बल चढ़ना और फिर वहाँ से खिसकना या, आ, फंसाना, अपने आप को रोक के बीच में रखना, ये मलखम्ब का एक पोल होता है लकड़ी का, और वो ऐसे चीज़ें शीशम का हो या रोज़वुड हो इस तरीके से, और इसमें पा-, वो लगाया जाता है। और इसमें देखा जाए कि ये मध्य प्रदेश ने डिक्लेयर किया था मलखम्ब को, और इसने 2013 में it was developed the competitive sports 1981, and इसमें देख सकते हैं कि फर्स्ट नेशनल चैंपियनशिप इस बार, अ, हुआ है। सो, अ, कह सकते हैं फर्स्ट, अ, दैट ईयर उस टाइम पे हुआ, और ये मलखम्ब इस समय हमारे यहाँ का इंडिजीनियस गेम था और है, और आगे इसे रिप्रेजेंट भी करे गे-, अ, खेलो इंडिया खेलों में, खेलो इंडिया में जोड़ दिया गया है, जिससे ये हमेशा के लिए अब रहने वाला है।
इसके बाद है, अ, ये है गटका। गटका जो है आप इसमें देखेंगे, गटका में ये आप इसमें देख रहे हैं कैसे खेल रहे हैं, तलवारबाजी चल रही है। तलवारबाजी गेम है, ये वुडन स्टिक होती है, वैसे तलवारबाजी टाइप की दिख रही है, लेकिन इसमें style of fighting with wooden stick that originate in the Punjab, पंद्रह शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में ये हुआ। और इसमें बाणा और चोला वो, वो, आ, कैसे worn for the ritualistic performance, but the performance as a sports इसमें देखा गया, इसकी शुरुआत किया गया। ट्रैक पैंट्स इसमें होती हैं, टी शर्ट होती है जो इसमें कह सकते हैं, and the stick is no longer the size of the man. जो स्टिक होती है वो एक आदमी से बड़ी नहीं होती है, और इसको इसमें चर्चा में रखा गया और इस चीज़ को यहाँ पर, अ, देखा जाता है। इसमें पैंट्स ट्रैक, अ, पहन के ये लड़ते हैं और इसका एक अपना फॉर्म है कि जिसमें पहना जा सके। दूसरा है थंगता। थंगता आप देख रहे हो, ये आपको दिख रहा है, इसमें आपको देखेंगे कि एक मैन, अ, मणि, मणिपुरी का आर्ट फॉर्म है, मणिपुरी आर्ट फॉर्म जो एक रिचुअलिस्टिक है, डेमोन्स्ट्रेशन है, and combat the involves the variety of the dance form and the warrior drills. ऐसा ही डांस फॉर्म में भी आता है, वॉरियर ड्रिल्स में आता है, जैसे कि ऐसा कुश्ती लड़ना, कुश्ती क्या है, जैसे कि तलवारबाजी करना, वैसे वाला सीन है, तो इस वजह से हम इसको यहाँ पर रख सकते हैं। इसके बाद है काला, अ, कलारी, अ, पयट्टू। कलारी पयट्टू देखो इसमें ये तो पूरा पूरा आपका ऐसा लग रहा है जैसे राजा महाराजा लड़ रहे हो। इसमें कह सकते हैं कि ये ओरिजिनेट हुआ, मार्शल आर्ट है, ओरिजिनेट, अ, ओरिजिनेट हुआ केरला से, तो थर्ड सेंचुरी बीसी से ल-, लेकर कह सकते हैं सेकंड सेंचुरी एडी तक, अ, बीसी से लेकर एडी के बीच में ये स्टाइल क्रिएट हुआ। और के कलारी कह सकते हैं first appears in Sangam literature to the describe both battlefield and the combat arena. ये दोनों में आता है, थोड़ा सा डांस फॉर्म में भी आता है ये, और कहीं ना कहीं ये एक, आ, लड़ाई फाइटिंग में, बैटल में भी यूज होता है, बैटल वाला फॉर्म है ये, आ, लेकिन अब इसे डांस फॉर्म में भी रखा जा रहा है। लेकिन, आ, ये कह सकते हैं मेन ये, आ, मार्शल आर्ट का ये भी एक फॉर्म है जिससे इसे हम कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इसमें है आपका फेस्टिवल के बारे में, फेस्टिवल के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। वीर बाल दिवस, वीर बाल दिवस के बारे में देखेंगे। वीर बाल दिवस ये कैसे है, कैसे चर्चा में रहा है, इसके बारे में जानेंगे। किसने शुरुआत किया, कैसे हुआ और क्यों मनाया जाता है। अब ये कहीं ना कहीं इतिहास से चीजें जुड़ी होती हैं, इस वजह से हमें ART AND CULTURE में पढ़ना पड़ता है। बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं। फिर हम कहते हैं, सोचते हैं कि ART AND CULTURE हम क्या करते हैं। ART AND CULTURE में हम करते क्या हैं कि बुक में जितना दिया है हमने उतना पढ़ा और छोड़ दिया। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं, जब कभी नई-नई चीज़ें आती हैं, हमारी आर्कियोलॉजिकल सर्वे देखती है या कोई भी सीसीआरटी, इसलिए कहते हैं सीसीआरटी को आपको डाउनलोड करना चाहिए एग्जाम से पहले। उस टाइम पे क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे डांस फॉर्म या नई-नई चीज़ों को जब खोज होती है, रिसर्च होता रहता है, तो उसमें नई चीज़ें आती हैं जो हम पहले कभी नहीं पढ़ते हैं, वो एग्जाम में पूछ लेता है।
तो सेम चीज यहाँ पर भी ये चीज देखेंगे कि पीएम मोदी ने अनाउंस किया गवर्नमेंट के decision to mark December 26 as a Veer Bal Diwas memory of Guru Gobind Singh son. जो गुरु गोबिंद सिंह के बेटे थे उनके बेटे की याद में इसको मनाया जाए दिसंबर 26 को एज अ वीर बाल दिवस के उसमें उनको याद करके ऐसा किया जाए। तो ये कह सकते हैं ट्रिब्यूट रहेगा द साहिब, साहिब जबा जादेस कह सकते हैं and their quest for justice. अच्छा, साहिबजादेस क्या थे? साहिबजादेस आप देखेंगे Guru Gobind Singh ji had a four sons, Sahibzada Ajit Singh, Sahibzada Jujhar Singh, Sahibzada Zorawar Singh, Sahibzada Fateh Singh. चार बेटे थे गुरु गोबिंद सिंह के। और ये फोर ऑफ सन कह सकते हैं ये Khalsa and were all the executed by the Mughal forces before the age of 19. 19 साल से पहले ही इन्होंने कह सकते एग्जीक्यूट किया मुगल फोर्सेस के द्वारा कह सकते हैं। एंड सिखिम, सिखिज्म जो है आपका सिख धर्म है, देखो ये हैं इनके बेटे, ये आपको दिख रहे हैं बेटे, ये बेटे हैं इनके, इधर खड़े हैं आ, सिख पहने वो टोपी लगाए, वो अपना पगड़ी बांधे हुए। उनमें से आप चाहेंगे चार जो साहिबजादे हैं, उन्हें चार साहिबजादे जो हैं ये princes of Khalsa warrior order. इसमें एक चीज ध्यान से देखना, गुरु गोबिंद सिंह जी ने एक प्रे किया ऑफ अरदास for the valour and sacrifices चार साहिब साहिबजादे। इन्होंने अरदास, अरदास जानते हो, जो हम अरदास करना या हम जैसे कि मन्नत मांगते हैं ऐसा होता है, अरदास भगवान के बारे में बोलना या अरदास दुआ कह, कह सकते हैं, अरदास हुआ अरदास के लिए, तो दुआओं के तो सेक्रीफाइसेस के लिए इन्होंने बोला। तो उसमें से सिग्निफिकेंस ऑफ द डे इसमें देखें साहिब जोरावर सिंह जो थे और साहिब फतेह सिंह थे, इन्होंने अटेंड किया martyrdom and when they executed by the Mughals 1705। तो इनके लिए आप देखेंगे जब जो इतना सेक्रीफाइस कर सकता है, जो जान दे सकते हैं इसमें, उनके लिए तो ये बनता है वीर बाल दिवस हमें मनाया जाना चाहिए। ये अंडर 19 एज थे, ये 19 साल से भी छोटे थे। और इसमें मेन है कि the brothers were captured with their grandmother Mata Gujari and the mother of Guru Gobind Singh. इन्हें जो ब्रदर थे वर कैप्चर्ड, कैप्चर हुए थे अपनी माता के साथ, अपने मतलब दादी के साथ कह सकते हैं। और इनके ये इनकी आ, क्या हुआ कि फिर इन्हें जेल में डाला गया और जेल में डालने के बाद जब अब क्या कहें औरंगजेब का टाइम था और उन्होंने फिर इनको आ, बहुत बुरी तरीके से, और इन्होंने अब ये सोच लो कि सीधा सेक्रीफाइस बलिदान दे दिया और वहाँ पर इनका नाम इसे रखा गया। तो ये चीज़ देख सकते हैं। और अबाउट द गोविंद सिंह के बारे में गुरु गोविंद सिंह देख सकते हैं आप, ये दसवें सिख गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जो आपको यहाँ दिख रहे हैं। और इनका बिहार पटना में हुआ था और दिसंबर 22 उन्नीस सौ छियासठ में। और इनकी उसमें देखेंगे कि थोड़ा सा चीज़ें कि Guru, Guru's birthday based on Nanak, वो, नानक शाही कैलेंडर के अकॉर्डिंग इनका जो जन्म सेलिब्रेशन जो मनाया जाता है साल में एक बार, वो इस अकॉर्डिंग मनाया जाता है। और इसमें गुरु तेग बहादुर जो है नाइन्थ सिख, गुरु तेग बहादुर जो गुरु गोविंद सिंह से पहले वो नाइन्थ सिख थे, इनके कह सकते हैं। और फिर इसके बाद ये देखेंगे कि इनके आ, बाकी सारी चीज़ें आप देख ही ली हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो Guru Gobind Singh was killed by the Mughal assassin in 1708 after death of Aurangzeb. Aurangzeb के बाद, औरंगजेब का 1707 में डेथ हुई थी, औरंगजेब के बाद गुरु गोविंद सिंह भी खत्म हो गए थे, ये चीज़ कह सकते हैं। और बाकी का आप देख ही सकते हैं कि religious text of Khalsa and Sikhs the next Guru of the two communities. अब जलीकट्टू जो है, जलीकट्टू आप देख रहे हैं यहाँ सांड की जो बैल होता है वह उसका यहाँ पर एक फेस्टिवल मनाया जाता है। उसकी वजह इसमें बीच में कई बार ये चर्चा में रहा, चर्चा इसका ये भी है कि जब भी कोई आ, जब भी कोई वो आता है, चुनाव आता है, तो जो खिलाफ पार्टी होती है वो इसको बंद कराना चाहती है, जो आपो जो उनके साथ होती है वो इसे चालू कराना चाहती है वोटिंग के लिए कि हम अगर सपोर्ट करेंगे ये लोग वो करते हैं। और इसमें क्या होता है कि एक बहुत जान भी जा सकती है क्योंकि एक सांड को काबू करना होता है। यहाँ पर देख रहे हो कैसे काबू कर रहे हैं, और इनमें फिर इन्हें अवार्ड इनाम दिया जाता है बहुत सारे। तो the bull taming sports in popular in Madurai, Tiruchirappalli and Theni, Pudukkottai and the Dindigul districts known as the Jallikattu belt, Jallikattu belt में माना जाता है। और ये जनवरी के सेकंड वीक में मनाया जाता है। और ये जनवरी के सेकंड वीक में कह सकते हैं, यानी कह सकते हैं कि जब मकर संक्रांति का टाइम आता है उस टाइम पर मनाया जाता है, यानी तमिल हार्वेस्ट फेस्टिवल पोंगल उस टाइम पर। और इससे ये होता है कि अब हमारा खेती का टाइम आ गया और इससे कुछ एग्रीकल्चरल कह सकते हैं फेस्टिवल के रूप में मनाते हैं। उनका कुछ अपना एक वो है कनेक्शन है कि ऐसा होगा तो भगवान वो होंगे, बारिश कराएंगे या कुछ ऐसा अपना बनाए हुए हैं, तो उसी हिसाब से ये करते रहते हैं। ये तमिलनाडु का कल्चर है। ये देखो जैसा मैंने बताया ना कि बैन करने की बात आई थी, तो बैन करने की बात इसमें आती है और इसमें फिर से शुरू करने का बात, तो आर्टिकल नंबर 29(1 में अनकॉन्स्टिट्यूशनल इसे माना गया है। तो इसमें एक पॉइंट रख सकते हो, पेटा वाला पॉइंट रख सकते हो और ये आर्टिकल 29(1 भी रख सकते हो। तो ये चीज़ इसमें रख लोगे, ये थोड़ा सा आप देखोगे। जल्लीकट्टू केस जो था 2018 में इसमें आया था और इसकी उसमें देखा भी गया था अभी, लेकिन इसका रिजल्ट जो है वो पेंडिंग है। इसके बाद है मेडाराम जथारा 2022। मेडाराम जथारा जो है सेकंड लार्जेस्ट फेयर ऑफ मेला है ऑफ इंडिया एंड कुंभ मेला आप कह सकते हैं। After Kumbh Mela celebrate by the second largest tribal community of Telangana, the Koya tribes for 4 days.
जो कोया ट्राइब है ये चार दिन इसके मनाया जाता है और सेलिब्रेट किया जाता है कुंभ मेले के बाद। और देखो भीड़ आप देख सकते हो कितना खतरनाक इसे मनाया जाता है। तो इसको लेकर यहाँ पर और ये, आ, जो शुरू, आ, डिक्लेयर हुआ एक जथारा जो एक इसको, तो ये स्टेट फेस्टिवल 1996 से ये इसको किया गया। और इसमें कह सकते हैं considering the football of the festival and its auspicious significance, ये कुछ इस तरीके से इसमें मनाकर इसको शुरू किया। ये यहाँ से पूछा जा सकता है। जथारा के बहुत सारे नाम हैं, जैसे समाक्का, सारा, सारा, सारा लम्मा जथारा एंड ट्राइबल फेस्टिवल भी इसे माना जाता है। और इसमें देखा जाए fight of a mother and daughter and Samagara and Samanna, ये बात ये है कि देखो ये, uh, honouring the fight of a mother and daughter festival है, ट्राइबल फेस्टिवल है, तो इसको थोड़ा सा आप इसमें देखेंगे। और इसमें एक चीज़ ये भी रखा गया कहीं ना कहीं इसमें एक, अ, कह सकते हैं कि ये आप कहो कि जो, जो जंगलों में, अ, जो जंगलों में जो ट्राइब, ट्राइबल जो, अ, वो करती है, जैसे आपने आर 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 मूवी देखी होगी, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो, अ, जो एन टी आर, अ, रहता है ही एक्टर, वो कहाँ रहता है, जंगलों में रहता है, और तेलंगाना की साइड के जंगलों में, तो वैसे ही जंगलों में ये लोग रहते हैं और यही, अ, उन्हीं में ये देखा जाता है, खेला जाता है, तो ये फेस्टिवल मनाया जाता है। अब वीर बाल दिवस तो हमने पढ़ ही लिया है तो उसका कोई नहीं है। दुर्गा पूजा यूनेस्को, ये अभी कलकत्ता वाला ये हाल ही में यूनेस्को हेरिटेज में शामिल हुआ है, इस वजह से इसमें पूछा जा सकता है। और ये एक ऐसा कल दुर्गा पूजा, अ, फेस्टिवल, अ, दुर्गा पूजा बहुत ज़्यादा फेमस है वहाँ का, और हेरिटेज में शामिल हुआ यूनेस्को में, इसलिए चर्चा में रहा है। ठीक है, तो इसमें हम, अ, इतना तो हमने देख ही लिया है, रिप्रेजेंट कर रहा है वो। आगे चलते हैं, आगे अगर हम देखते हैं इसमें से द दुर्गा पूजा का ही है ये, तो इसमें तो कोई मतलब है बनता नहीं है। हॉर्नबिल फेस्टिवल आप देखेंगे, हॉर्नबिल फेस्टिवल आप देख लीजिए। हॉर्नबिल फेस्टिवल में आपको देखो ये दिख रहे हैं, तो ये एक चीज़ ये है कि जो आपकी जो ऑर्गेनाइज किया जाए state tourism and art and culture department and also supported by the union government, इसके से, नागा सेलिब्रेशन कह सकते हैं। जो नागा सेलिब्रेशन का मतलब जानते हो कि ये नागाज वो नहीं है नागाज, ये नागालैंड की नागाज के बारे में बात हो रही है। तो इसमें यहाँ से, आ, वहाँ ये सेलिब्रेट किया जाता है, एनुअल फेस्टिवल है, और इस फेस्टिवल को फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स बोला जाता है, यानी त्योहारों का त्यौहार बोला जाता है। और ये, आ, आप, ये इसमें जो हॉर्नबिल एक बर्ड है उसके उसमें बताया जाता है कि उसको एडमायर करने के लिए, उसकी चिड़िया की क्वालिटीज़ देखने के लिए, कितना उसमें कितना अच्छा काम करती है कि चिड़िया होके तो हम उससे क्यों नहीं सीख सकते, उसी को लेकर त्यौहार मनाया जाता है और फेस्टिवल्स ऑफ फेस्टिवल माना जाता है। इसको ऑर्गेनाइज भी करती है गवर्नमेंट, खुद ऑर्गेनाइज करती है इसको, कि इससे सीख मिलती है। Tourism, state tourism and art and culture departments and supported by the union government, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी इसको सपोर्ट करती है। ठीक है।
ये है Tiwa tribe and Wanchua festival. ये तीवा ट्राइब्स जो है, ट्राइब्समैन, ये लोग जब खेती का काम आता है उस टाइम पर इसको मनाया जाता है। देखो जैसे लोहड़ी अपने मनाते हैं ना, वैसे लोहड़ी टाइप का ये है आ, इनका प्रोग्राम। तो वो इसमें सॉन्ग, डांस और इसमें कैसे रिचुअल्स कुछ ऐसी होती हैं उनको यहाँ पर मनाया जाता है और तीवा ट्राइब्स इसे मनाती है। और इसमें जब कि जब कभी भी beautiful harvest with the higher power from the nature, और इसमें क्या होता है कि the takes from the of pigs skulls and bones which acts deities and are the are preserves through many generations. इसे और भी नाम से, लालुंग नाम से भी जाना जाता है और indigenous community inhabiting the state of Assam, Meghalaya and also found in some parts of Arunachal Pradesh and Manipur में भी इसको कुछ पार्ट्स में इसको देखा गया है और वो किया गया है। नेशनल यूथ डे तो आप जानते हैं, ये आप देख लो। नेशनल यूथ डे जो है जो ये विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद के उसमें मनाया जाता है 12 जनवरी को, तो आप इसको देख सकते हैं। इसमें तो कोई ऐसा इश्यू है नहीं और विवेकानंद के बारे में सभी जानते हैं आप लोग। विवेकानंद कौन थे, कैसे थे, एक रिफॉर्मर के नाम पे भी जाना जाता है उन्हें और बहुत सारी चीज़ें उनके बारे में। तो ये आपकी अगर कहानी जानना है तो जान लीजिए, नहीं बाकी इतना हमें जानने की जरूरत नहीं। उनके अब यहाँ से क्वेश्चन UPSC कैसा पूछेगा, UPSC का फंडा ये होगा, जब यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा तो वो ये पूछेगा स्वामी विवेकानंद के रिफॉर्म के बारे में। इन्होंने कहा था वेदों को लौटो और मूर्ति पूजा में इन्होंने विश्वास किया और इनका जो, जो सेमिनार हुआ था तो उसके बारे में इनके शिकागो में, तो वो उनके बारे में पूछा जाएगा। ये नहीं पूछा जाएगा इनके जन्म कब हुआ, कैसा हुआ। बाकी इस चीज़ में कुछ चीज़ें इनमें जैसे कि रामकृष्ण परमहंस मिशन चलाया था इन्होंने, उनके बारे में पूछा जाएगा और कैसे कैसे इन्होंने आ, कौन आ, और क्या क्या काम किया रिफॉर्म में लोगों के लिए, वहाँ से UPSC पूछ सकता है। तो बुक कौन कौन से लिखे, बुक हाँ हो सकता है मैं भी पूछा जाए, बाकी इसका कोई इतना बड़ा नहीं इसमें पूछा जाएगा, बस इतना ही होता है। अब हमें यही चीज़ देखनी होती है कि हमें पढ़ना कैसे है। कभी-कभी होता है हम रट्टा नहीं मारना, पूरी चीज़ें पढ़नी नहीं है, बस इसमें देखो कि क्या पूछा जा सकता है। तो आप हिस्ट्री में जाओगे, रिफॉर्म वाले में जाओगे, रिफॉर्म में जाओगे तो विवेकानंद मिलेंगे सोशल रिफॉर्म वाले चैप्टर में, मॉडर्न हिस्ट्री में, वैसे मैं पढ़ाऊंगा भी, तो उसमें जाकर देखोगे तो इनका मिल जाएगा। स्वामी विवेकानंद है, दयानंद सरस्वती है, राजा राम मोहन रॉय है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर है, इनके बारे में आप पढ़ोगे और जानोगे इसके। तो ये हमें पढ़ना है। शिकागो वाला जो था आपका एड्रेस, तो वो उसमें देखते हैं।
अब पर्सन्स के बारे में थोड़ा सा, ये भी पर्सन चर्चा में थे, इनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। श्री रामानुजाचार्य, सम श्री रामानुजाचार्य ये एक चर्चा में ये भी रहे और ये बहुत ज़्यादा फेमस पर्सनालिटी रही इनकी पर्सनालिटी, उनके बारे में देख सकते हैं। और ये कैसा बना है, एक तो ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, लोग इसे चाहते हैं कि हम इसको आ, आ, क्या करें, चोरी कर लें। कुछ 120 किलो का सोना से बने हुए हैं, 120 किलो सोना लगा हुआ है इसमें, तो देख रहे हो 120 किलो सोना लगा होगा, कोई भी चाहेगा थोड़ा सा मिल जाए, साला 10 ग्राम ही मिल जाए, 20 ग्राम तो भी काम हो जाएगा। तो वही है पीएम नरेंद्र मोदी जो है unveiled the world second largest statue, statue of equality in Hyderabad में शुरू किया। 216 फीट आ, कह सकते हैं टॉल है और 11 सेंचुरी में ये रिफॉर्मर का काम सेंट रामानुजाचार्य इनमें माना जाता है और 11 सेंचुरी में इन्होंने काम किया और बहुत अच्छा काम किया था, सोशल रिफॉर्म का काम किया था। इनका क्या था कि वर्ल्ड सेकंड टॉलेस्ट, एक तो ये तो मेन हो गया कि टॉलेस्ट है, सबसे ऊंची मूर्ति बनाई गई है, सेकंड पहले तो वो बन गई है। आ, इसमें ध्यान से समझेंगे कि ये इसमें जो लगा है, जो बनाया गया है, इसमें तीन चार मेटल लगे हुए हैं, जैसे silver, gold, copper, brass, zinc ऐसा। लेकिन इसमें जो सोना लगा हुआ है वो 120 किलो सोना लगा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं। और इस इनके बारे में थोड़ा सा सेंट के बारे में देखा, रामानुजाचार्य जो हैं ये बैठे हैं, इनके बारे में देखेंगे। बॉर्न 1017 में हुए तमिलनाडु में, सीई में, और इनको श्री वैष्णविज्म कह सकते हैं, इनका जो ही most respected acharya in the philosophy of Shri Vaishnavism. Vaishnavism का कह सकते हैं श्री वैष्णविज्म, जो विष्णु भगवान को पूजने वाले उनको वैष्णविज्म कहा जाता है। और he was also reform to Ilaya Perumal, which means that a radiant one. Philosophical foundation, devotion, ये सारी चीज़ें आप इसमें डिवोशनल, डिवोशनलिज्म कह सकते हैं, भक्ति मूवमेंट चलाया। और इसमें वसे, इसमें ये कह सकते हैं वशिष्ठ द्वैत, इस जो आपका वेदांता से रिलेटेड है, जो ऐसे सब स्कूल चलाए गए उनके लिए भी फेमस होते हैं, माना जाता है। और इन्होंने कुछ बुक लिखी हैं, जैसे कि ब्रह्म ब्रह्म सूत्रास लिखा और ब्रह्म सूत्रास पर कह सकते हैं भाष्य, एंड आपका भगवत गीता इन ऑल कैसे ऑल इन संस्कृत में थी। और ये आपका देख सकते हैं वशिष्ठ वस, वशिष्ठ द्वितीय कह सकते हैं द्वैत्य, ये कैसे माना जाता है, क्या है इसके बारे में, तो ये थोड़ा सा आप इसमें देख लेंगे, कोई खास नहीं है ये। तो ये पूछा जा सकता है इनका कब से संबंधित है, किस उस टाइम पे सेंचुरी में थे और इस मूर्ति से क्या है, तो ये अभी चर्चा में रहा है इसलिए इसमें पूछा जा सकता है। तो इसलिए वजह से आपको यहाँ पर थोड़ा सा इसको पढ़ना है, समझना है, ठीक है। चलिए आगे हम देखेंगे थोड़ा सा इनके बारे में। श्री माधव कह सकते हैं माधवाचार्य, श्री माधवाचार्य के बारे में देखेंगे, इनका क्या रोल है, ये क्यों फेमस है, ये क्यों चर्चा में रहे हैं, न्यूज़ में क्यों आए हैं, इसके बारे में, इनके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। तो इनमें हम देखें श्री माधवाचार्य का जो जन्म हुआ है कर्नाटका में उडुपी के पास हुआ है और इनका जन्म 1238 में यानी 1213 में हुआ था और इन्हें भी वासुदेवा के नाम से भी ये जाने गए हैं और विजयदशमी कह सकते हैं ऑस्पिशियस इस जन्म हुआ विजयदशमी, उस दिन का जन्म जो दिन था वो विजयदशमी है यानी दशहरा, दशहरा के दिन इनका जन्म हुआ और इन्हें वासुदेव नाम दिया गया। इन्हें कह सकते हैं कि ये third of trinity of philosopher बोला जाता है एंड इन्होंने कह सकते हैं वेदास और पुराणास के बारे में इन्होंने बहुत ज़्यादा अध्ययन किया, बहुत सारी चीज़ें इन्होंने देखा, उनसे इन्फ्लुएंस हुए आ, और इसके इन्फ्लुएंस होना उनसे आ, इनके अंदर वो चीज़ें आने लगी, यानी एक आ, आ, ये कह सकते हैं कि स्पिरिचुअल होने लगी, स्पिरिचुअल इनको अपनी तरफ खींच रही थी, जैसे महावीरा को खींचा था तो कहीं ना कहीं वो है। और द्वैता या डुअलिज्म कहें फिलोसफी को, ये भी प्रोपाउंडेड कह सकते हैं। और इसके बाद जो ये आप देखेंगे कि माधवा इनका नाम कैसे नाम पड़ा, ही it was Achyuta Preksha who gave him the title Madhava, और ये फेमस हो गए माधवा के नाम से। इन्होंने कुछ बुक लिखी हैं, बुक का नाम आप इसमें देख सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं गीता भाष्य, ब्रह्मा सूत्र भाष्य, अनुभाष्य, कर्म निर्णय एंड विष्णु तत्व निर्णय, ऐसे। अबाउट द्वैता फिलॉसफी क्या है? द्वैता फिलॉसफी ये है कि आपको जो इसमें कह सकते हैं द्वैता फिलॉसफी का ये होता है कि world is real and not just an illusion. Illusion नहीं है, ये एक रियल है वर्ल्ड, इस पे काम करते हैं। इसे द्वैतवाद, द्वैतवाद कैसे? दो, दो चीजों को मानना एक तरीके से। Soul is born the world कह सकते हैं कि इसमें हम नहीं ये जो कह सकते हैं कि जो जन्म मरण पर या कुछ ऐसे भगवान पर और इस पे वर्ड पर ऐसे इनमें जो विश्वास करते हैं ड्यूलिज्म पर कह सकते हैं, यानी दो चीज़ों पर विश्वास करें, भगवान पे भी कर रहा है और जन्म मरण पे भी कर रहे हैं और बाकी चीज़ों को भी जाने, तो उनको, उनको बोलते हैं यहाँ पर फिलोसफर में आते हैं। इसके बाद हम चलते हैं थोड़ा सा इन पे, आदि शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य ये बैठे हैं, 12 फीट स्टेचू आदि शंकराचार्य का, ये अभी केदारनाथ में ये आ, वो हुआ है, तो अनवील्ड किया गया है। और ये इनका मेन ये है कि attend the samadhi of age of the 32 in nineteen century, जो आपकी नाइन्थ सेंचुरी नौवीं शताब्दी में ये इन्होंने जैसा बैठे यहाँ पर समाधि ले लिया था इन्होंने जब इनकी एज 32 साल की थी।
इनके बारे में देखें तो ये बॉर्न इन कलिंदी विलेज, कालंद, जो कालदी विलेज है जो पेरियार नदी किनारे है, वहाँ पर केरला में इनका जन्म हुआ। और ये आपकी इनके जो स्कॉलर गोविंदाचार्य कह सकते हैं, he was the disciple of the scholar Govindacharya, he was constantly on the move bearing the flag of Advaita Vedanta, challenging ये कैसे prevailing philosophical traditional including Buddhism and Jainism. He believed to the establish the ritual practice and Badri and the Kedar Dhams. ये कहीं ना कहीं भगवान पे मानना और ये सारी चीज़ें करनी, तो यही है। और बाकी इनमें पूछा जा थोड़ा सा, तो ये आप इसके बारे में, बाकी कुछ खास नहीं, यहाँ से क्वेश्चन नहीं उतना पूछने का मुझे नहीं लगता कि यहाँ से पूछा जाएगा। जो थोड़ा सा इतिहास से जुड़ा होगा वो यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और तोमर किंग, हाँ ये पूछा जा सकता है। ये तोमर, जो तोमर राजा हुआ करते थे, शासक होते थे, उनमें से किंग है तोमर के, जिनका नाम है आ, आन, आ, आनंगपाल। आनंगपाल सेकंड जो द्वितीय हैं, अनंगपाल सेकंड के बारे में हम यहाँ से देखेंगे। गवर्नमेंट ने रिसेंटली इसमें कह सकते हैं एक कमेटी बनाई है, और कमेटी बनाने के बाद इनके बारे में कहा गया है कि पॉपुलर जैसे जो legacy of legacy of eleven century Tomar king Anangpal second है, अनंगपाल, उनके बारे में उनको, उनको समझने के लिए उनके लिए एक कमेटी बनाकर उनको देखा जाए कैसे क्या उनके बारे में रिसर्च किया जाए, बातें के, तो इसके बारे में ये एक तोमर डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। और दिल्ली और हरियाणा बिटवीन कह सकते हैं ये प्रेजेंट डे जो है कैसे रूल्ड पार्ट्स जिन्हें प्रेजेंट डे आज के डेट में देखा जाए जहाँ पर शासन किया इन्होंने, दिल्ली से हरियाणा के बीच का जगह थी, वहाँ पर इन्होंने अपना शासन चलाते थे। अग्निपाल जो है ये कह सकते हैं by his grandson Prithviraj Chauhan, कह सकते हैं कि Agnipal Tomar second was the succeeded by his grandson Prithviraj Chauhan who was defeated by the Ghurid force in the battle of Tarain. यानी गौरी की गौरी का जो तराइन का युद्ध हुआ था ना, आ, उस तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान और दो बार हुआ तराइन का युद्ध, तो उसमें पृथ्वीराज नाइनटी, इसमें पृथ्वीराज चौहान पहले बारे में जीत गए, दूसरे वाले में हार गए। तो ये उसी टाइम पे कहीं ना कहीं तोमर जो डायनेस्टी है, चंदेल शासक, उसी से उसमें आते हैं ग्रांडसन, यानी कैसा उसी तोमर। ये तोमर क्या था कि तोमर एक तरीके से कह सकते हैं इनके ननिहाल वाला पार्ट था तोमर और पृथ्वीराज चौहान के। पृथ्वीराज चौहान ने इनकी जगह पर गद्दी पर बैठ गए थे अनंगपाल जो है तोमर, और इनकी चीज़ें अपना ली थी, क्योंकि जो आ, इनके परिवार से जो बेटियां ही बेटियां थी, इनके बच्चे नहीं थे उस टाइम पर, तो तीन लड़का नहीं था, लड़की लड़कियां थी, तीनों लड़कियों में से एक के लड़का हुआ था जिसमें पृथ्वीराज चौहान था। पृथ्वीराज चौहान ने क्या किया था कि उसने गौरी से युद्ध किया, पहली बार में जीता, दूसरी बार में हार गया।
तो इसमें देख सकते हैं दूसरा Tomar dynasty shifted the capital eighteen century या दिल्ली का कपूरी, यानी दिल्ली कह सकते हैं। पहले दिल्ली का, दिल्ली का नाम दिल्ली कपूरी नाम से होता था। During the reign of Agnapal, Anangpal second के दौरान इसका नाम दिल्ली कुरी, दिल्ली कपूरी होता था, ठीक है। He gave Delhi its present name and also popular. तो इन्होंने ही नाम दिया दिल्ली, जो दिल्ली कपूरी का नाम ही इन्होंने दिल्ली दिया था। ये आप पूछ सकते हैं, अगर कोई आपसे पूछे तो ये अनंगपाल सेकंड ने ऐसा नाम दिया था। वैसे ये नाम नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ इनके बारे में अग्नपाल के शासन के बारे में पूछ सकते हैं। अब चलते हैं बसनावा के बारे में। बसनावा के बारे में देखेंगे और समझेंगे थोड़ा सा। बसनावा, चलिए बसनावा के बारे में देख लेते हैं। अच्छा, आप लोगों ने खाना खा रखा है ना, फिर ये ना कहना कि सर ने खाना भी नहीं खाने दिया, तो आप लोग अपना काम कर सकते हैं और पढ़ते जाइए, उसमें कोई इश्यू नहीं आएगा और आपको पढ़ना ज़रूरी है। तो बसना, बसा, बसवन्ना, बसवन्ना के बारे में देखेंगे। बसवन्ना क्या है? ये एक foundation stone was laid the new Anubhav Mantapa in Basava Kalyan, उस place twelfth century poet philosopher Basavanna. Basavanna की लाइफ पर एक ऐसा बनाया गया है, एक ऐसा पत्थर रख के उसमें नया चीज़ बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से अभी इनकी शिलान्यास किया गया है, कह सकते हैं इनके वो बनाने के लिए बसव कल्याण का एक ऐसा बनाया जाए कि इन्होंने जो अच्छे काम किए हैं, सोशल रिफॉर्म का, रिफॉर्म का काम किया है, उस, उसके उनके उस पर कुछ ना कुछ उनकी मूर्ति स्कल्पचर बनाया जाए, उस पर काम किया जाए। तो उसकी जो पहली शिलान्यास किया गया उसी वजह से चर्चा में रहा है। और इसमें आप कह सकते हैं कि ये आ, आ, कह सकते हैं कि the building will adopt the Kalyan Chalukya style of architecture ये बनेगा तो कल्याण चालुक्य आर्किटेक्चर स्टाइल यूज किया जाएगा। तो इसमें अब आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ से। तो बाकी आप थोड़ा सा चालुक्य डायनेस्टी आपको ये देखो, अब बसवन्ना नहीं पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, बसवन्ना तो रेयर है जो पूछा जाए, चालुक्य डायनेस्टी यहाँ से पूछ ली जाएगी, चालुक्य डायनेस्टी पूछी जाएगी और आप इसमें से परेशान हो जाओगे। तो ये चीज़ें हैं कि जो मैं बताने जा रहा हूँ, बाकी चीज़ें आप जानते हैं, तो ये चीज़ें आप जान जाएंगे, तो इसका कोई खास महत्व नहीं है। अब इनके बारे में श्री कृष्ण देव, देव, देवराया कह सकते हैं, देवराया, तो इस इनके बारे में देख लें, ये आप देख सकते हैं इसमें श्री कृष्ण देवराया। तो श्री कृष्ण देवराय जो थे उनके बारे में first epigraphical references death of Vijayanagar king Krishna Devaraya. Krishna Devaraya जो थे फर्स्ट कह सकते हैं विजयनगर, तो ये भी कह सकते हैं the date of death of Vijayanagar, first ever epigraphic reference है इसका मिलता है, बाकी का नहीं मिलता है, जो कि डिस्कवर हुआ है at the Honnehalli in Tumakuru district in Karnataka में इनको डिस्कवर किया गया है। यहाँ पर किंग थे जिनके बारे में एपिग्राफिकल सोर्सेस मिलते हैं।
इंस्क्रिप्शन जो लिखा गया वो कन्नड़ में रिप्रेजेंट करता है, जो एपिग्राफिक में जो, अ, इंस्क्रिप्शन यूज किया गया, मतलब स्क्रिप्ट यूज की गई है, वो स्क्रिप्ट जो है इंस्क्रिप्शन में वो कन्नड़ में लिखी गई है। इसमें ये लिखा गया है इंस्क्रिप्शन में कृष्णदेव राय जो है वो एक ग्रेटेस्ट एम्पायर में से, एम्परर में से, सम्राटों में से एक थे, जिन्होंने साउथ में सत्रह, अ, कैसे डे-, अ, स-, साउथ में शासन किया, रूल किया और 17 अक्टूबर पंद्रह सौ उनतीस, फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन में इनमें खत्म हुई, इनकी डेथ हुई। और ये एक लुनार इक्लिप्स के द्वारा कह सकते हैं मार्क किया जा रहा है। और इनका विलेज भी कह सकते हैं नेम हॉर्न, अ, जो आपका होन्नेहली जो दिया गया है, ये भी एक गिफ्ट के रूप में कहते हैं कंडक्ट कराया जाता है worship god of, uh, Veera Prasanna, uh, हन-, अ, हनुमंथा ऑफ द थमकुरु। तो उसी नाम से हनुमान, हनुमंथा के नाम से कहीं ना कहीं वो गॉड जो है वीरा प्रकाशना जो है, अ, ये प्रसन्ना, उनके नाम पर ये इसका नाम थोड़ा सा मिलाकर रखा गया है, तो ये नाम पड़ा है इस गांव का। गुरु रविदास ये चर्चा में आ सकते हैं क्योंकि इनका मंदिर भी अभी हाल ही में टूटा था और ये चीजें हो सकती हैं, तो ये, अ, इसमें आ सकता है। और इसमें बहुत ज़्यादा इसमें अभी मोदी जी और बहुत चर्चा रहे हैं और बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी रही है इनकी, तो आप इस चीज़ में यहाँ पर देख सकते हैं कंट्रोवर्सी किस वजह से रही, क्या-क्या चीज़ें रही और कैसे रहा और कहाँ को किसको किसको इन्होंने रिप्रेजेंट किया, इस चीज़ को यहाँ पर देखा जा सकता है, समझा जा सकता है। तो सबसे पहले हम इसमें चीज़ देखेंगे कि ये गुरु, अ, जो गुरु रविदास है, इन Punjab underline the importance of the Ravidas community in the state, देखो postponement of the assembly election, इस वजह से चर्चा में आ गया। अब रविदास जी के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने, रविदास एक दलित कम्युनिटी से थे, इन्होंने इन्हीं को रिप्रेजेंट किया है और इन्होंने कहा है कि, अ, इन्होंने ये, इनके तो फॉलोअर्स तो बहुत ज़्यादा हैं, वर्ल्ड वाइड में है, और इनका मेन ये था कि इन्होंने सभी को एक बराबर, अ, इन्होंने इनके कई एक उसमें आप कभी डिबेट में जाते हो तो इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं कि, अ, सभी के लिए सामान और कंकड़ पत्थर ऐसे करके है ना, एक कविता है इनकी, पोएट है जिनके बारे में इन्होंने लिखा है। तो ये चर्चा में बस इस वजह से आ सकते हैं और इनका और क्या रिफॉर्म किया वो पूछा जा सकता है। तो गुरु रविदास का जो पूछा जाएगा वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होगा कि ये इस ये वाला टीचिंग, गुरु रविदास टीचिंग क्या है, ये क्या चाहते थे, इन्हें किसके बारे में बोला, किसके अगेंस्ट बोलने की इन्होंने कोशिश की और क्या चाहते थे ये। तो इनमें देखो इन्होंने गुरु गोविंद दास जो रविदास हैं, इन्होंने कहा कास्ट डिवीजन जो है, अगेंस्ट कास्ट डिवीजन, जो हमने बंटवारा किया है, कास्ट बनाया है, बंटवारा किया है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उसके बारे में सर ये।
कल्याण चालुक्य स्टाइल कैसे होता है, कैसा होता है, ये आपको मैं, अ, पिक्चर दिखा दूं आपको कहो तो कालनचक, अ, इसमें तो आपको यहाँ से इसमें जो स्टाइल है वो ये है कालनचक का स्टाइल। इसमें जो बनाया जाता है, जो चीज़ें रखी जाती हैं, उसका स्टाइल कुछ इस तरीके से ये ऐसे बनाया जाता है। ये है स्टाइल कि मतलब एक के बाद ऐसे जैसे फ्लोर टाइप से बनते हैं वैसे ही इसे बनाते हुए ऊपर चलते हैं। वैसा नहीं कि एक, एक, एक वैसे बना दिया जाए एक मंदिर टाइप से कि ऐसे सीधा गया ऊपर गुम्बद बनाया फिर ऐसे बना दिया गया। इसमें हर एक उसमें एक फ्लोर के हिसाब से इसमें कट कट के वो एक मतलब कह सकते हैं स्क्वायर उसमें बनाकर रेडी किया जाता है ऊपर तक। ये यानी ये कह सकते हैं, इसमें एक पॉइंट और कह सकते हैं कि इसमें क्या है ना कि ये आ, ऑर्नामेंट भी यूज किए जाते हैं, इसमें कुछ ऑर्नामेंट भी यूज किए जाते हैं वो चीज़ें। इसके बाद इन्होंने कहा कि भाई डिवीजन नहीं होना चाहिए, एक, जो, आ, कह सकते हैं कि and spoke of removing them to promote unity, एकता को प्रमोट कर रहे हैं वो नहीं होना चाहिए। इसके बाद इन्होंने बोला कि देखो एक ऐसा है जो, जो कहीं भी किसी भी रिलीजन में कोई जन्म लेता है तो इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि यार वो किसी जाति में हो गया, वो अगर यहाँ किसी और में होता तो कुछ और नाम होता। जन्म से तो सब बच्चे, उन्हें थोड़ा ना पता है कि हम किस कास्ट में हो रहे हैं, आप कास्ट भी क्यों मानते हो, उसके आधार पे बांट कर गलत किया जा रहा है। तो ये चीज़ें हो जाती हैं, उसी को उसमें इन्होंने बोला और रिफॉर्म का काम किया। इन्होंने कहा, इन्होंने अक्सर कहा Ravidas rejected the idea of that people consider lower caste can not meet God, कि जो शूद्र होते हैं वो भगवान से नहीं मिल सकते। इस चीज़ को इन्होंने आइडिया को रिजेक्ट कर दिया कि ये आइडिया गलत है और ऐसा नहीं होता है। Only way to meet was the free the mind from the duality.
तो teaching that the only way to meet God, he said. तो इन्होंने इस चीज़ को प्रमोट किया और इन्होंने कहा कि आप सभी लोग हम मिल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अब चलते हैं नरसिंह मेहता। नरसिंह मेहता के बारे में देखेंगे, रिगार्डेड एज द आदि कवि, आदि कवि है, फर्स्ट पोएट है, आदि कवि कह सकते हैं। भक्त कवि, डिओट पोएट कैसे गुजराती लिटरेचर में लिखा है, गुजरात से बिलोंग करते थे और इन्होंने भगवान कृष्ण के बारे में इन्होंने काफ़ी लिखी और उनके पोएट के बारे में उनकी कविताएँ लिखी, उनके बारे में आ, सारा चीज़ लिखा। तो इस तरीके से कह सकते हैं भगवान, तो ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है बट फिर भी अगर आ जाए तो आप कर सकते हैं। महाराणा प्रताप हल्दी घाटी का युद्ध, ये चर्चा में आ सकते हैं। वैसे ये मैंने बताने ही वाला था, कल मैंने साथ पढ़ाया भी था परसों। तो महाराणा प्रताप राणा उदय सिंह के बेटे थे। इनका बेटा जो हुआ वो थे अमर सिंह, हाँ अमर सिंह। तो नहीं, राणा उदय सिंह का बेटा, हाँ ऐसे अमर सिंह पहले बेटा, थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन हो रहा है इसमें कौन किसका बेटा था, अमर सिंह है कि राणा उदय सिंह है। तो राणा उदय सिंह के ही बेटे हैं इनमें से, तो ये कह सकते हैं आप। इसमें से थोड़ा सा मुझे इसमें डाउट हो रहा है, तो आप इसमें समझ सकते हैं कि मैं थोड़ा सा कंफ्यूज है, इसमें कंफ्यूजन है मुझे कि राणा राजा उदय सिंह राणा उदय सिंह के बेटे हैं या फिर इनके आ, अमर सिंह के, अमर इनके बेटे हैं या अमर सिंह के ये बेटे हैं, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है बस। बाकी राणा उदय सिंह की फैमिली से थे। तो ये हल्दी घाटी का युद्ध आपको मालूम है, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था अकबर और मराठा के बीच में, जिस मराठा कह रहा हूँ, राणा प्रताप के बीच में, जिसमें राणा प्रताप हार गए थे। लेकिन राणा प्रताप ने ये कहा था कि जब तक मैं मर नहीं जाऊंगा तब तक मैं युद्ध करूंगा। तो इसमें आप कह सकते हैं कि इसमें मई नाइनटीन्थ जो है ये मार्क किया गया है कि पाँच नौ नौ मई को इनका इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाएगी। ये रा, राजपुर राजपुर किंग ऑफ मेवाड़, राजपूत किंग है महाराणा प्रताप, थर्टीन्थ राजपूत किंग है जो यहाँ के, और इन्होंने 1540 में इनका जन्म हुआ और एज ऑफ 56 जब ख़त्म हुए 1597 में। और इन्होंने बोला भी था कि जब तक मैं जीऊँगा तब तक मैं लगातार लड़ता रहूँगा, मैं हार नहीं मानूंगा। ये उदय सिंह, देखो मैंने कहा था ना उदय सिंह के ये बेट शायद बड़े बेटे हैं, तो इनका बेटा अमर सिंह है, यही मुझे कंफ्यूजन हो रहा थोड़ा सा। Founder of Udaipur city, Udaipur city इन्होंने उदय सिंह ने ही नाम दिया था और इनके बेटे हैं, आ, इनके बेटे थे ये महाराणा प्रताप। इन्हें कह सकते हैं कि इन्हें बहादुरी के लिए जाना जाता है। हल्दीघाटी में जब 1576 में हल्दीघाटी का युद्ध हुआ अकबर के बीच और इस इनके बीच, महाराणा के बीच, उस टाइम पे अकबर की तरफ से मान सिंह जो अंबर के राजा थे, क्योंकि अकबर का बहुत लोगों ने साथ दिया, अकबर के मान सिंह राजा मान सिंह, राजा भगवान दास, दोनों ने ही जब ये पर्सिया से उस लड़े थे राजा से, उस टाइम पर इन दोनों ने साथ दिया था, ठीक है। उस टाइम पर भी साथ दिया जिसका नाम था आ, इमाम ऐसे हकीम करके नाम है उनका, मैं थोड़ा सा नाम भूल रहा हूँ, हकीम करके नाम है, उनसे इन्होंने लड़े और उनसे लड़ने के बाद अकबर को शायद नहीं मिलता वो वो चीज़ जीत नहीं मिलती, लेकिन अगर राणा ये राजा मान सिंह और राजा भगवान दास नहीं साथ देते। और फिर बाद में अकबर की बीवी तो आप जानते हैं हरखा भाई हरखा बाई थी, जिनका बाद में जोधा बाई पड़ा, उनके लड़के सलीम से राजा भगवान दास की बेटी की शादी करा दी गई थी, जिससे वो चाहते भी थे शादी वादी हो जाए, थोड़ा सा आसपास रहे तो जो हमारे कंट्रोल में आते जाएं सारे शासन, ये था। तो इन्होंने इनके खिलाफ लड़े और इसमें कह सकते हैं बहादुरी के साथ लड़ते रहे। Rana's forces were defeated in six hour. Six hour में छह घंटे में राणा की जो फोर्स थी वो डिफीट हो गई, हार गई। But the Mughals failed to capture him. लेकिन जो मुगल शासक थे, मुगल जो उस समय सेना थी, वो इन्हें पकड़ने में असफल रही। महाराणा रीगदर्ड हिज फोर्स, फिर इकट्ठा की, फिर लड़े और and won against the Mughal after six year in 1582। पहले तो हार गए, लेकिन छह साल बाद इसमें मुगल्स आफ्टर सिक्स ईयर कह सकते हैं against the Mughal and six year में कह सकते हैं सिक्स ईयर इन 1582 मुगल के खिलाफ जीत भी गए, having faced a terrible defeat. Akbar stopped his military a campaign against the Mewar after the battle. इन्होंने मना कर दिया कि अब हम इसमें नहीं चलाएंगे। अब इसमें लेगेसी जो है कह सकते हैं, इसमें मुगल एम्पायर इसमें देख लेंगे, फिर से आप देख सकते हैं। और इसके राणा प्रताप मेथड बहुत ही अलग, और इसमें मेन कह सकते हैं कि आप इसमें जो महाराणा प्रताप है, महाराणा प्रताप को वहाँ से जब छोड़ा और जब इन्होंने देखा कि मान सिंह उनके खिलाफ हर बार आ रहा है, तो इन्होंने फिर तभी बाद में जब इनको लगने लगा कि मैं शायद इतने दिन तक नहीं कर पाऊंगा और ये चीज़ें, तो इन्होंने घर छोड़ दिया था। इसमें कहानी नहीं है, कहानी लिखी गई है इनके बारे में। इन्होंने घर छोड़ा और पहाड़ियों पर रहने लगे। तब अकबर इनसे मिलने भी गया था कि मैं उस आदमी से मिलना चाहता हूँ जिसने हार ही नहीं मानी कभी। तो तब से जो बंजारे आप देखते हो इन्हीं की फैमिली से हुआ करते थे। ठीक है, अब चलते हैं जो चर्चा में रहे हैं वो हैं गुरु नानक। गुरु नानक के बारे में आप जानते हो और आ, Punjab police are recently propose to birth anniversary Guru Purab के नाम से सिख, जो Sikhism founder Guru Nanak Dev be declared the world pedestrian pedestrian day के नाम से जाना जाएगा। और इसमें जो पंजाब पुलिस है उसने इसको प्रपोज किया है। ये सबसे बड़ी चर्चा की बात है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है और ये पूछा जा सकता है। बाकी गुरु नानक के बाद में बारे में बताने की कोई ज़रूरत है नहीं, वो आप सब जानते हैं। तो ये चीज़ में याद रखना है चीज़ें और थोड़ा सा, क्योंकि देखो टॉपिक बहुत है, अगर मैं एक एक चीज़ें समझाने की थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ आपको चीज़ें मिल जाएं और देखो करतारपुर मैंने बताया था कॉरिडोर, थोड़ा सा याद रखना, करतारपुर कॉरिडोर कहाँ से कहाँ, पाकिस्तान से इंडिया का है। एग्रीमेंट हुआ था, वीज़ा फ्री बात कही गई है इसमें से, और इसी वजह से चर्चा में रहा है और इसके बारे में थोड़ा सा देख लेंगे, ठीक है। डेरा बाबा नाना, नानक के उसमें माना जाता है, और गुरदासपुर वहाँ से कनेक्शन इसका भारत में गुरदासपुर और वहाँ करतार, इन दोनों के बीच में कॉरिडोर बनाया गया जिसमें से 6.5 किलोमीटर की दूरी है बीच में, जिससे वहाँ के सिख हमारे यहाँ आ सकते हैं, हमारे यहाँ के सिख जो हैं वो वहाँ जा सकते हैं और अपना जो, जो पूजा पाठ है जो वो कर सकते हैं, अपनी सारी चीज़ें कर सकते हैं। वीज़ा फ्री कर दिया गया है। और ये एक तरीके से कहीं ना कहीं एक ये भी है कि दोनों देशों के बीच में शांति बनी रहे, ये भी कहीं ना कहीं इसको दर्शाता है। दारा शिकोह, दारा शिकोह के बारे में ये चर्चा में रहा। दारा शिकोह क्यों चर्चा में है, ये इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दारा शिकोह के बारे में आप जानते हैं। दारा शिकोह जो है एल्डेस्ट सन ऑफ शाहजहां, शाहजहां के आप जानते हैं ना, शाहजहां, शाहजहां जानते हैं, शाहजहां कौन था? चलो नहीं जानते हैं तो मैं बता दूंगा। पहले तो ये जान लो कि जो अकबर है, अकबर का बेटा सलीम हुआ जिसका नाम जहांगीर था, है ना, ये तो जानते हो आप अच्छे से। फिर जहांगीर का बेटा कौन हुआ? शाहजहां हुआ। शाहजहां का बेटा है दारा शिकोह। कह सकते हैं कि जब ये, आ, अपने ब्रदर से he was killed after losing the uh, loss, uh, uh, losing the war of succession against the, his brother Aurangzeb. तो औरंगजेब के अगेंस्ट लड़ते लड़ते कह सकते वॉर में सक्सेशन के लिए ये कह सकते हार गया और मारा गया। He is described a liberal Muslim के बारे में इन्होंने बताया है, लिबरल मुस्लिम के बारे में, who tried to find the, uh, commonalities between the Hindu and Islamic tradition. इन्होंने इसके बारे में थोड़ा सा कोशिश की थी, इसके बारे में लिबरल मुस्लिम, अ, कह सकते हैं इसके बारे में शुरुआत किया और इन्होंने ट्रांसलेट भी कराया भगवत गीता को पर्सी लैंग्वेज में, पर्सियन लैंग्वेज में इन्होंने चेंज कराया और कोशिश की, जिसमें और लगभग लगभग गीता एज वेल एज ट्वेल्व में उपनिषद भी इन्होंने कराया। कहीं ना कहीं एक रिलेशन है, कहीं ना कहीं इसके फाइंड कर रहे थे, क्या रिसर्च करना एक तरीके से, और देख रहे थे कि इनके बीच का कुछ ऐसा कॉमन चीज़ मिल जाए जिससे हम एक, एक अच्छा बॉन्ड बना सकें, लेकिन शायद इनके नहीं था। अकॉर्डिंग टू शाह, जो शाहजहां नामा जो लिखी गई है उस, उसमें after Aurangzeb defeated Dara Shikoh.
तो, अ, जब औरंगजेब ने हराया इसको दारा शिकोह को, उस टाइम पे इसको उसमें देखा गया कि he brought, uh, the letter to Delhi in the chance he heads was cut off and sent to Agra fort while his torso was buried the Humayun tomb complex. तो वहाँ पर इनको कह सकते हैं कि वहाँ पर दफनाया गया और वहाँ पर भेजा गया। तो ये अलग उनका मैटर, फैमिली मैटर है, लेकिन हमें इसमें थोड़ा सा ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये किसने किया, दारा शिकोह ने। और एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है लिबरल मुस्लिम के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। दारा शिकोह भी नहीं पूछेगा, ये पूछ लेगा और या फिर मैचिंग करा देगा। ये चीज़ जानना जरूरी है, ठीक है। चर्चा में इसलिए रहा है कि इसके उसमें एक सीरीज बनाई जा रही है, centre is planning a series of play on his life spiritual legacy, उसके उसमें इस वजह से चर्चा में आया है। अच्छा, ये जरूर पूछा जाएगा, ये जरूर पूछा जा सकता है, इसके बारे में थोड़ा सा मैं ये हु वाज लचित बोरफुकन, इनके बारे में पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चन बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, और इनके बारे में यहाँ पर हम देखेंगे, समझेंगे, ठीक है। चलिए हम इसमें देखेंगे कि ये कौन थे, कैसा था। तो आपको ये देखना है कि अहोम किंगडम जो था, अहोम किंगडम के ये सेनापति हुआ करते थे, कमांडर होते थे, लचित बोरफुकन कह सकते हैं। और इसकी व-, ये यहाँ पर और इनकी उसमें लीडरशिप जो 1671 का बैटल हुआ सराय घाट पर, उस टाइम पर ये कमांड यानी से-, सेना का जो लीडर लीड कर रहे थे सेना को, और ये under the under the command of Ram Singh first to take the Ahom king over the take Ahom kingdom. उस टाइम पे जो अहोम किंगडम के राजा राम सिंह फर्स्ट थे, उनके अंडर में ये, उनके कमांड में ये मुगल, मुगल जो थी, मुगल फोर्सेस कह सकते हैं, उनके एक तरीके से उनके खिलाफ लड़े थे ये मुगल फोर्सेस के। इसमें थोड़ा सा अलग दिया है। Battle of Sarai, uh, Saraighat was fought on the banks the Brahmaputra Guwahati and the National Defence Academy NDA इसी के नाम पे पढ़ा गया और यहाँ पर इनमें दिया जाता है। आज भी अगर कि कोई उसमें, अ, नेशनल, अ, जो हमारा डिफेंस एकेडमी है एनडीए वालों को जो, अ, अवार्ड दिया जाता है वो यहाँ से इनको बताया जाता है, इनको अवार्ड भी दिया जाता है, एक अवार्ड भी बनाया गया है। उनकी कमांडिंग कर रहे थे। लेकिन इसमें साथ में ये देखेंगे जब सरायघाट का 1671 में युद्ध हुआ, when the Mughal attack the Assami forces, जब असम पे किया सरायघाट रिवर नदी के किनारे, नदी में सरायघाट में एक नदी के किनारे, तो वहां पर ये लड़े और उनसे खिलाफ लड़ाई लड़ी, अ, मुगलों के खिलाफ। मुगलों के खिलाफ लड़ाई लड़ने के बाद कह सकते हैं and defeat to, uh, defeat of Mughal, Mughals, ठीक है। रिजल्ट क्या हुआ? Ultimately resulting in the defeat of Mughal.
बैटल ऑफ आलाबोई, ये कह सकते हैं Alaboi was fought on the August 5 1669 between the Ahoms and Mughals, in which the Ahoms suffered severe river, uh, res-, uh, reverses and the thousands of soldiers were killed. इस पॉइंट को देखेंगे। राजा चैत सिंह जो दिख रहा है, अब मैं थोड़ा सा ना टायर्ड फील कर रहा हूँ कि मैं थक गया हूँ, ऐसा लग रहा है मुझको। थोड़ा सा मैं आपको इसे पढ़ाता हूँ, बाकी की चीज़ें हम कल भी लगातार इसको रखेंगे जब तक एग्ज़ाम नहीं आया, एग्ज़ाम के तक मैं कुछ ना कुछ आपको कोशिश करके, तो मैं सोच दो घंटे हो ही गए हैं, तो बाकी भी काम रहते हैं चीज़ें, तो वो थोड़ा सा ना मुझे थकान सी महसूस होने लगी, इसलिए मुझे लगता है कि मैं इसको कंप्लीट कर दूं। तो भी क्योंकि इसमें बहुत सारे, बहुत सारा मैटर है, अभी इतनी जल्दी ख़त्म होगा नहीं है। अच्छा हाँ, इस बार ये देखो, ये मेन पॉइंट मेरा ये है, वैसे मैं इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा। अब इसमें से क्वेश्चन देखो क्या बन सकता है। क्वेश्चन ये बनेगा दोस्तों कि जैसे कि देखो इसमें से ये हैदर अली के अगेंस्ट मैसूर युद्ध वाला जो सीन है, मैसूर युद्ध, ये जरूर पूछा जाएगा। Mysore battle of the Mysore, Mysore का पूछा जाएगा। और दूसरा हैदर अली, और हैदर अली के बारे में, टीपू सुल्तान के बारे में जरूर, क्योंकि टीपू सुल्तान भी चर्चा में रहा है कि इसका कोर्स से हटाया जाए, कभी नहीं हटाया जाए, हटा, कई सारी गवर्नमेंट्स ने हटाने की बात कही है। तो इस चीज़ में ये चर्चा में यहाँ से आ सकता है, ये राजा जी पूछे जाए ना पूछे जाए, लेकिन ये मैसूर बैटल, मैसूर बैटल के बारे में पूछा जा सकता है। तो ये चीज़ इसमें कह सकते हो। और इसमें बाकी आप इसमें देखेंगे, by the late eighteen century Banaras had, had declared the independence from the Nawab of Awadh. Awadh के नवाबों, जो अवध के नवाब थे उनसे अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लिया था बनारस ने। और इसमें उन्नीस सौ सत्रह सौ इकहत्तर में महाराजा चैत सिंह ने कह सकते हैं गद्दी पर बैठे बनारस के, किसकी हेल्प से? ब्रिटिश की हेल्प से। बाद में महाराजा ट्रांसफर हुए, कह सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी, कैसा ईस्ट इंडिया कंपनी के उसमें under the control of Hasting, जो वॉरेन हेस्टिंग थे। अब when he uh, कह सकते हैं faced with the need to resources to fight the Mysore war against the Hyder Ali, इसलिए हैदर अली का जब लड़ाई हुई हैदर अली की इनके साथ, अंग्रेजों के साथ, उस टाइम पर कहीं ना कहीं जब ये हेल्प से, ब्रिटिश के हेल्प से ये गद्दी पर बैठे, वैसी हेल्प ये भी चाहते थे, ये भी चीज़ें वही चीज़ें कि अब ब्रिटिश भी वही चाहेगा ना। तो जब ये ऐसा चीज़ें होती हैं तो उसकी वजह से ये चर्चा में रहे। When Singh failed to comply, Hastings marched to the Banaras with his troops and comfort, uh, confront the king. Several of Hastings men were killed, killed the con-, uh, conflict and left with no other pit-, uh, option. The government general was forced to the retreat.
अब टीपू सुल्तान, मैंने बताया टीपू सुल्तान चर्चा में आएगा ही आएगा, तो आ गया चर्चा में लो। टीपू सुल्तान आ सकते हैं। टीपू सुल्तान के बाद बिरसा मुंडा, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है। बिरसा मुंडा ने, बिरसा मुंडा तो इसलिए चर्चा में, बिरसा मुंडा का मैंने एक टॉपिक भी लिया था, चर्चा में रहे हैं, इनका बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है। और ये एक तरीके से इन्हें वहाँ पर ये आ, पहले बात तो ये है कि बिरसा मुंडा जो था अंग्रेज़ों को बहुत अच्छा समझते थे, और जब इनके साथ घटना घटित हुई कि जब ये ट्राइब्स थे, क्योंकि ये जब इनके साथ घटना होने लगी कि वो लैंड इनसे छीनने लगे, क्योंकि ये लोग कैसी खेती करते थे आ, कि क्योंकि जब वहाँ रहना है जंगल में, अब इनका जंगल काट कर वहाँ पर अपना नील की खेती करना, नील का एग्रीकल्चर अपना शुरू करना, क्रॉप शुरू करनी, तो इसकी वजह से इन्हें अर्थ का फादर, अर्थ फादर भी माना जाता है, धरती अब्बा माना जाता है, ये धरती का पिता माना जाता है इनको, क्योंकि इन्होंने उनके खिलाफ, बिरसा मुंडा ने उनके खिलाफ लड़ाई लड़ी और अपने अपने उसको ट्राइब इनकी जनजाति है उसको काफ़ी सहयोग किया और अपने खुद की लड़ाई लड़ी। तो पहले तो अंग्रेजों को बहुत अच्छा मानते, लेकिन बाद में इन्हें जब समझ आया कि मैं ही मैं एक मैं गलत मान रहा था, वो ऐसे है ही नहीं जो जिन्हें मैं समझा रहा था वही मेरे खिलाफ खड़े हो रहे हैं, तो ऐसा तो फिर इन्होंने लड़ाई लड़ी। लड़ाई लड़ने के बाद इन्होंने काफ़ी वो अपनी ज़मीन को वहाँ से छुड़वा लिया और ये बिहार झारखंड, वैसे झारखंड वाले बेल्ट पे इनका था वहाँ पर आसियाना, तो इन्होंने ब्रिटिश जो कॉलोनाइजेशन थे उनके खिलाफ ये लड़े और उनसे से अपना जो उसकी ज़मीन थी उसे बचाया, जिसके नाम से धरती अब्बा या अर्थ फादर माना जाता है। और ये फिफ्टींथ नवंबर 1875 में इनका जन्म हुआ था। अब आप इनको देख सकते हैं, बाकी आप देखेंगे तो पढ़ लेना आप। राजा महेंद्र प्रताप ये भी हैं, और इनके बारे में अब मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, बाकी की चीज़ें जो क्लासेस हैं वो हम कल करेंगे और इसी टाइम पर करेंगे, नौ से नाइन पी एम पर, और दो से तीन घंटे की क्लासेस थोड़ा सा लूँगा मैं, और बाकी क्लासेस भी चलेंगी। तो इसको या तो दिन में मैं कर दूंगा पाँच चार पाँच घंटे की, दिन में भी कोशिश कर रहा हूँ दिन में ले लूँ मैं, टाइम मिलता है तो, तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन आप लोग इसमें रहिएगा और एग्ज़ाम ओरिएंटेड है सारा, एग्ज़ाम में आने वाली चीज़ें हैं, बाकी कुछ फालतू का नहीं है, इसलिए आपको थोड़ा सा इसमें देखना है, ठीक है, ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो हम फिर मिलते हैं कल इसी टाइम पर, या जो भी टाइम होगा आप एक्टिव एक्टिव रहिए, उसमें आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको टाइम टू टाइम इनकी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। कोई भी चीज़ आ रही है तो आप उसमें देख सको और उसमें आप उस लेक्चर को छूटे नहीं आपसे, बस ये चाहता हूँ मैं, ठीक है। Okay guys, thank you, take care, और फिर मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।